की भी आवाज़ आ रही है। बताइए क्या हाल चाल है? सभी लोग आ गए? कितने लोग आ गए? तेरह लोग आ गए हैं।
जी जी सर, निरंतर जुड़ रहे हैं लगातार विद्यार्थी।
हम्म हम्म हम्म। तो ग्यारह बजे शुरू करते हैं, आते रहेंगे लोग।
सर एक मिनट बस रुक जाते हैं, ग्यारह तीन हो गए और एक मिनट रुकते हैं, उसके बाद सर शुरू करते हैं।
हम्म हम्म
देखिए इस बीच में कुछ और विद्यार्थी जुड़ जाए, क्योंकि बीच में जुड़ने से उन्हें भी समझने में दिक्कत नहीं होगी।
हम्म।
आपके यहाँ सर क्या है, कैसे हाल चाल है? आपकी तो छुट्टी है अभी भी।
हाँ, छुट्टी ही चल रही है, लेकिन ऑफिस तो चलता ही रहता है, काम धाम घर से भी बाहर से भी करना तो पड़ता ही है।
तो आप लोगों तो सर केंद्र के नियम अनुसार चलते होंगे ना आपके संस्थान?
हाँ हाँ, MHRD के नियम के हिसाब से चलते हैं।
जी जी।
मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसके अंतर्गत इग्नू आती है, इग्नू की सारी की सारी जो प्रणाली है वो MHRD के अंतर्गत है।
जी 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 सर। चलिए सर शुरू करते हैं फिर। जी एक सेकंड सर, कैमरा ऑन कर लूँ मैं अपना। जी सर। सुप्रभात आप सभी विद्यार्थियों को। जैसा आप लोगों को पूर्व में ज्ञात था और आप लोगों को मैसेज के द्वारा भी सूचित किया गया था कि आज दिनांक 16 जून 2020 को हम लोग आपके MHD द्वितीय छमाही की आ, पेपर जो है MHD 06 के खंड छठे पे चर्चा करने वाले हैं। और आज का जो आपका विषय Aadhunik Hindi Gadya Sahitya के अंतर्गत हिंदी कथा साहित्य, जिसके अंदर आ, कहानी अथवा उपन्यास वगैरह आते हैं, उसके संदर्भ में आज हम चर्चा करने वाले हैं। और इस चर्चा परिचर्चा में विषय विशेषज्ञ के तौर पर पुनः एक बार फिर Dr. Rajeev कुमार रावत सर हम सब के समक्ष जुड़ चुके हैं। तो मैं अपने विश्वविद्यालय की ओर से, अपने विभाग की ओर से Dr. Rajeev कुमार रावत सर का शुक्रिया अदा करता हूँ, सर का स्वागत करता हूँ आज की इस ऑनलाइन कक्षा में। और जैसा कि सर लगातार हमारी कक्षा लेते रहे हैं, इसलिए परिचय की बात नहीं है, आप लोग सर को बहुत ही प्रेम स्नेह के साथ सुनते हैं। तो इन्हीं स्नेह और आदर के साथ मैं सर को पुनः एक बार स्वागत करता हूं और आमंत्रित करता हूं कि आज की कक्षा में अपने वार्ता शुरू करें अपने विषय। उसके उपरांत आपके जो कुछ भी प्रश्न होंगे वो आप चैट बॉक्स के माध्यम से लिख करके सर के समक्ष रख सकते हैं। मैं आपके प्रश्न को सर के समक्ष रखूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप सर शुरू कर सकते हैं।
जी, सभी विद्यार्थियों का, प्रोफेसर अभिषेक सिंह जी का और उड़ीसा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की इस पूरी टीम का मेरी तरफ से हार्दिक स्वागत, नमस्कार। जैसा कि आज का विषय है तो आज का विषय क्योंकि इतना बड़ा था तो मैंने अभिषेक जी से कहा कि भाई इसको एक कक्षा में तो कर पाना बहुत मुश्किल है तो इसके लिए फिर थोड़ा सा अलग तरह से प्रयास किया जाए। तो हमने ये माना कि जो इसकी पाँच इकाई दी हुई हैं, हम उन पाँचों इकाइयों की एक एक अलग अलग कक्षा रखेंगे, तभी उस विषय के साथ न्याय हो पाएगा, वरना वह न्याय नहीं हो सकता कि एक कक्षा में, और वो भी हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास, इतना बड़ा विषय कवर करना बहुत मुश्किल है। तो मैं एक छोटा सा मेरा एक पहले प्रेजेंटेशन चलेगा, इसको आप एक बार देख लीजिएगा और इसके बाद फिर हम और चर्चा में चलेंगे। तो ये अभिषेक जी दिखाई दे रहा है?
जी सर, जी सर, स्पष्ट दिखाई दे रहा है।
तो ये हमारा जो आज का आज की कक्षा का विषय है हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास, ये हमारे इस पाठ्यक्रम का खंड छः है जिसमें Aadhunik Hindi Gadya Sahitya है। तो ये मेरी इसमें कुछ स्लाइड है, मैं ये आपको पहले जल्दी से इसके साथ साथ चलता रहूँगा, फिर इसके बाद मैं आपको इसके आ, पूरे जो पाठ्यक्रम है आपका जो क्या-क्या अनिवार्य है, क्या-क्या आपको पढ़ना है और क्या-क्या आप इसके साथ-साथ पढ़ते हुए अपने इस कोर्स को तैयार कर सकते हैं, उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले हमारा ये पहली स्लाइड है कि हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास। इसके बाद ये आपका ही जो मटेरियल है उसका मुख्य पृष्ठ है। इसमें हमें पांच इकाइयां हैं, हिंदी कथा साहित्य, हिंदी नाट्य साहित्य, हिंदी आलोचना, निबंध एवं अन्य गद्य विधाएं और उर्दू साहित्य का भी परिचय है। ये एक बहुत बड़ी चीज इस पाठ्यक्रम के साथ है। जैसा कि मैं पहले भी आप लोगों से कह चुका हूं कि पढ़ना दो तरह का होता है। एक तो आप अपनी परीक्षा के लिए पढ़ जाएं और अच्छे नंबर ले जाएं और एक डिग्री आपको मिल जाए और आप उसके बाद उस डिग्री से कोई नौकरी पा जाएं और फिर उसको बस भूल जाएं कि आपने क्या पढ़ा। लेकिन हिंदी के साथ जो सबसे अच्छे आनंद की चीज है वो ये है कि ये जो पढ़ना होता है, ये पढ़ना आपके जीवन का पाथेय बनता है।
तो जीवन के पाथेय का आशय ये है कि आप अपनी पढ़ाई करते करते भी जीवन के विषय में, जीवन के युद्ध के विषय में, जीवन के संघर्ष के विषय में और जीवन में जब आपको ऊंची नीची परिस्थितियाँ आती हैं, उन परिस्थितियों में यदि आपको अपने पढ़े हुए में से कुछ याद आ जाए जो कि आपको उस घटना से, उस अवसाद से निकाल के बाहर ले आए, तो ये जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि होती है और इसको दूसरी तरह का पढ़ना कहते हैं। ये पढ़ना अलग तरह का पढ़ना है, बजाय इसके कि आपने एक किताब पढ़ी और आपने उसे इम्तिहान दिया और परीक्षा दी। तो ये जो जीवन का जो प्रशिक्षण है वो हमारी भाषा करती है, हमारा इतिहास करता है, हमारा साहित्य करता है। और आज के इस दौर में इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है अभिषेक जी और आपके विद्यार्थियों से मैं बताऊं कि देखिए, इतनी सफलता, बड़ी सफलता पाने के बाद भी और इतने बड़े बड़े लोग, इतने बड़े बड़े कलाकार, इतने बड़े बड़े पैसे वाले लोग जरा सी असफलता नहीं झेल पाते हैं, जरा सा अवसाद नहीं झेल पाते हैं और जीवन लीला समाप्त कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारी इस शैक्षणिक व्यवस्था की ये एक कमजोरी है कि हम व्यक्ति का व्यक्तित्व नहीं बना पाते हैं, सिर्फ शिक्षा और एक किताबी शिक्षा तक सीमित रह जाते हैं। खैर, इस विषय पर हम बाद में कभी एक कक्षा जरूर लेंगे। साहित्य लेखन की जो प्रमुख पद्धति है, मैं उसके बारे में आपको बताऊं कि ये पद्धतियों में सबसे प्रमुख चार पद्धति होती हैं, जिनके सहित वर्णानुक्रम पद्धति, कालानुक्रम पद्धति, वैज्ञानिक वैज्ञानिक पद्धति और विधेयवादी पद्धति। वर्णानुक्रम पद्धति में सबसे जो प्रमुख हमारे भाषाविद हुए हैं वो हैं गारसादत्त आसी और शिव सिंह सेंगर। कालानुक्रमी में जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधुओं ने किया। वैज्ञानिक पद्धति कोई भी वैज्ञानिक मापदंडों को अपनाकर करता रहता है, बहुत सी बहुत सी संस्थाएं इस काम को करती हैं। और विधेयवादी पद्धति में डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल जी ने इसके बारे में साहित्य लेखन की प्रमुख पद्धतियों को बताया है। साहित्य लेखन की जो प्रमुख पद्धतियों के बाद अब प्रश्न आता है कि हिंदी गद्य का आरंभ कब से हुआ था, जो हमारा आज का जो विषय है हिंदी गद्य साहित्य, तो इसके बारे में जो विद्वान है वो एक मत नहीं है। कुछ दसवीं शताब्दी मानते हैं, कुछ ग्यारहवीं, कुछ तेरहवीं। राजस्थानी एवं ब्रज भाषा में गद्य के प्राचीनतम प्रयोग में हमें मिलते हैं, बहुत पुराना साहित्य ब्रज भाषा में और, और राजस्थानी में। आज आप लोग उड़ीसा में हैं तो आप लोग इस बात से सहमत होंगे कि उड़ीसा में बहुत से ब्रजभाषी भी हैं और राजस्थानी मारवाड़ी लोग भी हैं। तो ये राजस्थान के और ब्रज के लोग पूरे देश भर में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में भी गए हुए हैं और जहां जहां ये गए हैं वहां वहां अपना साहित्य लेके गए हैं। तो ये चौदहवीं शताब्दी मान लो या ग्यारहवीं मान लो या दसवीं मान लो या तेरहवीं मान लो, हम इस पचड़े में न पड़ के हम ये मानते हैं कि हमारी भाषा का जो स्वरूप था वो पहले गद्य में ब्रज भाषा में गद्य लिखा जाता था। और धीरे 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 सबसे पहले जो खड़ी बोली का दर्शन हमें हुआ, वो हुआ अकबर का दरबारी कवि थे श्री गंग जी। उनके द्वारा जो वर्णन, जो छंद थे, उसमें उनका सबसे पहले खड़ी बोली और उसके दर्शन होते हैं। तो गद्य साहित्य के विकास को अगर हम विभाजित करके देखें तो हम इसको इन पाँच सीढ़ियों में, पाँच सोपानों में बांट सकते हैं कि पहला पूर्व भारतेंदु युग, यानी जिसे हम प्राचीन युग कहते हैं, तेरहवीं सदी से अठारह सौ अड़सठ के आसपास तक। फिर भारतेंदु युग, जिसको कि हम नवजागरण काल भी कहते हैं, अठारह सौ अड़सठ से 1900 तक। 1900 का अर्थ मतलब 1900 हमने क्यों लिया है कि 1900 का ये बड़े विद्वानों ने इसका वर्गीकरण किया है, और 1900 क्योंकि हमारी जो आज की साहित्यिक जितनी बड़ी दुनिया खड़ी है, इस साहित्यिक दुनिया की जो सबसे पहली सीढ़ी रही वो हमारी एक पत्रिका सरस्वती रही। तो वर्ष 1900 की सरस्वती के हिसाब से हमने इसको वहां तक वैज्ञानिक लोग, भाषाविद लोग, शिक्षण के विशेषज्ञ लोग लेते हैं। फिर द्विवेदी युग जो 1900 से लेके 1922 तक, और शुक्ल युग छायावादी युग हुआ 22 से 38 तक, और शुक्लोत्तर युग जो आजकल आज तक जो चला आ रहा है ये 1938 से लेके अब तक का है। तो हिंदी साहित्य लेखन का, हिंदी साहित्य के इतिहास का सबसे पहला प्रयास जो किया था, आप कोई भी प्रश्न मुझे बताएंगे, आप लोग इस प्रश्न का उत्तर मुझे सभी विद्यार्थी बताइए किसने किया था? जॉर्ज ग्रियर्सन, गारसादा तासी, शिव सिंह सेंगर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ये मैं आपसे बाद में पूछूंगा, ठीक है। और गारसादा तासी ने जो हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का जो सबसे पहला प्रयास किया था, इनके ग्रंथ का नाम था, फ्रेंच में लिखा गया था, इस्तवार दला लिटरेट्यूर एंदुई हिंदुस्तानी, ठीक है। इसके दो भाग थे, अठारह सौ उनतालीस में आया था और फिर अठारह सौ सैंतालीस में आया था। अठारह सौ इकहत्तर में दूसरा संस्करण आया था तीन खंडों में। और हिंदी उर्दू के अनेक कवियों का अंग्रेजी वर्ण क्रमानुसार विवरण इसमें मिला था। और यही आधारशिला बना है आपके इस पेपर के पाठ्यक्रम को निर्धारित करने का, जो आपकी चौबीसवीं इकाई है, जिसमें उर्दू साहित्य का भी जो विचार किया जाएगा, वो इसी वजह से, क्योंकि हिंदी और उर्दू को कहीं भी बहुत ज्यादा हमने भारतवर्ष की जहां समेकित संस्कृति की बात आती है, दोनों में बहुत ज्यादा अंतर होते हुए भी दोनों सहचरी रही हैं, दोनों साथ साथ चली हैं, एक ही गली में हिंदी रही है, उसी गली में उर्दू भी रही है। और दूसरे हमारे विद्वान हुए हैं शिव सिंह सेंगर जी, जिन्होंने शिव संरोज सरोज नाम से एक ग्रंथ निकाला था, जिसमें हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का प्रयास किया था। और उसके बाद जो इतिहास लिखे गए, फिर वो जॉर्ज ग्रियर्सन वगैरह के फिर ये काफी विद्वान हुए। जॉर्ज ग्रियर्सन का जो ग्रंथ है वो अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था और इनका वो फ्रेंच, उसमें फ्रेंच में था। इसके बाद शिव सिंह सरोज जी के बाद मिश्र बंधु तीन भाई थे, उन्होंने भी बहुत प्रयास किया। गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र, इन तीनों को मिला के, ये तीनों सहोदर थे, तीनों सगे भाई थे, इन्होंने जो मिश्र बंधु विनोद निकाला, इसमें इन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास को चार भागों में बहुत अच्छी तरह से फिर काफी विशद अध्ययन रहा। इसमें इन्होंने चार काल विभाजन किया। वो काल विभाजन इस तरह से था कि 700 से 1300 तक, और उसी में आरंभिक काल को दो भागों में बांटा, माध्यमिक काल को भी दो भागों में बांटा, अलंकृत काल को भी दो भागों में बांटा, परिवर्तन काल और फिर वर्तमान काल। तो ये जो हमारी इकाई 20 की जो रूपरेखा थी, इसको मैंने इस रूप में सजोया है कि हम इसको अलग-अलग दिनों में करेंगे, एक दिन एक इकाई। तो भाषा की दिशा में जो परिवर्तन सबसे पहले हुआ वो हुआ ब्रज से खड़ी बोली की ओर आने के लिए। तो ब्रज से खड़ी बोली, इसको आ, शुक्ल जी ने इस आविर्भाव को, आविर्भाव कहते हैं किसी अवतरण को, किसी जन्म को, किसी आ, प्रकट होने को। तो शुक्ल जी ने इसे एक साहित्यिक घटना कहा कि जो भाषा की जो शिफ्ट थी, भाषा की जो दिशा थी, उस दिशा में परिवर्तन हुआ। तो इसमें खड़ी बोली में आने के बाद फिर इसके अंदर बहुत सा विकास हुआ, बहुत सा साहित्य लिखा गया, जिसमें कि निबंध, कहानी, उपन्यास, नाटक, आलोचना, आत्मकथा, संस्मरण, रेखाचित्र, जिनके विषय में कि आज हम काफी गद्य साहित्य की बात करेंगे। और गद्य साहित्य का अर्थ ये है कि जिसमें कहानी और उपन्यास इन दोनों को यदि मिलाया जाता है तो एक कथा साहित्य बनता है। तो कथा साहित्य में हिंदी कहानी और उपन्यासों की आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली कहानी हम लोगों की अलग-अलग तरीके से मानते हैं, कोई चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी जी की आ, उसने कहा था को मानते हैं। देखिए आज से सौ वर्ष पहले कितना क्यूट मतलब प्रपोजल था, तेरी कुड़माई हो गई। या फिर उसके साथ साथ कुछ लोग किशोरीलाल गोस्वामी जी की कहानी इंदुमती को भी उसी दौर की कहानी मानते हैं। और अगले क्रम में हम उपन्यास पर बात करेंगे। तो उपन्यास के भी हमने पांच क्रम बनाए हैं विकास क्रम में कि आरंभिक हिंदी उपन्यास या प्रेमचंद से पूर्व जो हिंदी उपन्यास थे, प्रेमचंद युगीन उपन्यास यानी प्रेमचंद के साथ साथ प्रेमचंद के साथ साथ और कौन लेखक उपन्यास लिख रहे थे, फिर प्रेमचंद के बाद 1938 के बाद फिर कौन कौन से उपन्यास लिखे गए, फिर एक स्वतंत्रता के पहले या स्वतंत्रता के बाद के उपन्यासों की पृष्ठभूमि में उनके शिल्प में उनके उनके सौष्ठव में, उनके व्याकरण में, उनके विन्यास में, उनके विषयों में, बहुत सा भाषाओं में बहुत अंतर मिलता है। और आज जो समकालीन हिंदी उपन्यास जो लिखे जा रहे हैं, ये इसके साथ साथ हम चर्चा करेंगे। तो प्रेजेंटेशन के लिए इतना था, अब हम इस पर एक एक करके बातचीत करेंगे। हाँ तो अभी हम सबसे पहले आएँगे कि हमने आज के इस विषय में हिंदी भाषा और जो साहित्य का इतिहास है, इसकी गद्य की विकास यात्रा क्या रही। विकास यात्रा का क्रम मैंने आपको बताया कौन कौन सा। सबसे पहले हमने शुरू किया भारतेंदु युग से आज तक। आप ये मान लीजिए कि हम जब गद्य शब्द कह रहे हैं, हिंदी भाषा का गद्य कह रहे हैं, तो इसमें काव्य भी शामिल है, इसमें काव्य भी है। ये नहीं है कि ये हिंदी गद्य है, ये काव्य भी इसमें शामिल है। तो इस रूप में इसको देख के पढ़ना है हमको जब भी कि हमारे साथ जो आज उपलब्ध साहित्य है हिंदी का, इसकी विकास यात्रा क्या रही है, और जिसको हम युग कहते हैं कि भारतेंदु युग या शुक्ल युग या द्विवेदी युग या आधुनिक युग, इसमें बदलता क्या है, साहित्य में बदलता क्या है जिससे कि हम युग कह रहे हैं। ये कोई पौराणिक कलयुग, सतयुग, द्वापर, त्रेता तो है नहीं, चला आ रहा है, एक क्रम है। लेकिन इस क्रम में जो बदलता है वह बदलता है कथा वस्तु और रूप विधान। साहित्य रचना में इन दो वस्तुओं का आप क्योंकि अब तक काफी कुछ पढ़ चुके हैं, पांच खंड पढ़ चुके हैं, तो अब तक आपको काफी जानकारी इस विषय में हो गई होगी कि हम हिंदी की आ, कक्षा में हिंदी साहित्य की आलोचना या हिंदी साहित्य की समालोचना या अध्ययन, पठन, पाठन, चिंतन, मनन, अनुशीलन, अनुकूलन जो जिन जिन कसौटियों पर करते हैं, उसमें सबसे महत्वपूर्ण दो चीज होती हैं। सबसे पहले उसकी कथा वस्तु और फिर उसका रूप प्रधान। तो जहां जहां कथा वस्तु और रूप विधान में एक मोड़ आता है, एक ट्विस्ट आता है, एक शिफ्ट आता है, एक चेंज जहां आपको देखने को मिलता है, उस जगह हम एक युग परिवर्तन की संज्ञा देते हैं। कभी-कभी जैसे कि हिंदी साहित्य में ऐसी परंपरा है कि अधिकांश किसी विद्वान के नाम के साथ, जैसे भारतेंदु जी के साथ, शुक्ल जी के साथ, द्विवेदी जी के साथ, इन विद्वानों के नाम के साथ युग का नामकरण हुआ है।
तो अब कथा वस्तु में परिवर्तन कैसे आता है? जैसे कि आप आज़ादी से पहले के जितने उपन्यास पाएँगे, उनमें येन केन प्रकारेण आज़ादी, राष्ट्र प्रेम, कर्तव्य, बलिदान, त्याग, तपस्या, समर्पण, भारतीयता, राष्ट्रीयता, सामाजिक परिवारों की एकता, संयुक्त परिवारों का प्रचलन, संयुक्त परिवारों की मजबूती से वकालत, ये सब चीज़ें आप उसमें पाएँगे। लेकिन यही जब आप एक आज़ादी से बाद के युग में आ जाएँ तो आज़ादी के बाद बाद के युग में जब आप देखेंगे तो फिर आपको बहुत सी चीज़ें जो आज़ादी के पहले के साहित्य में थी, वो आपको नहीं मिले। तो ये होता है युग परिवर्तन। इसी कथा वस्तु और रूप विधान के परिवर्तन से युग परिवर्तन हिंदी साहित्य में ही नहीं, बल्कि विश्व के हर साहित्य की जो युगीन अवधारणाएँ हैं, वो यही है। अब आज के साहित्य में क्या मिलेगा जो आज हमारे सामने है? जैसे कि आज आपके सामने मोबाइल है। अब जो आप लोग आज कोई भी फ़िल्म या कोई भी सीरियल या कोई भी किताब या कोई भी कविता या कोई भी कहानी, उपन्यास, कथा आप पढ़ेंगे तो उसमें जो प्रतीक आएँगे, उसमें मोबाइल ज़रूर होगा, उसमें कंप्यूटर ज़रूर होगा, उसमें व्हाट्सएप ज़रूर होगा, उसमें इंस्टाग्राम ज़रूर होगा। अगर ये नाम जो मैंने आपसे लिए हैं, ये भौतिक रूप से यदि उस रचना में उपस्थित न भी हो, तब भी इनकी प्रक्रियागत जो तेज़ी है, जो त्वरा है, जो त्वरित गति है, वह निश्चित ही आपको उस रचना में देखने को मिलेगी। पहले की रचना में आपको क्या पढ़ने को मिलता? उसने एक चिट्ठी लिखी, एक पत्र लिखा, उस पत्र को लेके एक पत्रवाहक दौड़ा, घोड़े से गया, पैदल गया, नाव से गया, समझना है? वह उस समय का विधान था। आज कोई भी रचना जहाँ आपको मिलेगी, आप उस रचना में एक युग नहीं पाएँगे, एक प्रतीक्षा नहीं पाएँगे, एक परिपक्वता नहीं है वहाँ पर, प्रतीक्षा के क्षण नहीं है। वहाँ आज की रचना में, आज के रचनाकारों में आपको एक अलग ही तरह की त्वरा मिलेगी, एक गति मिलेगी। तो ये रूप विधान और कथावस्तु शिल्प का एक अंतर एक युग के कथाकार से, रचनाकार से दूसरे युग तक जाता है।
अब भारतेंदु युग में जो साहित्य लिखा जाता था, जो द्विवेदी युग में लिखा जाता था, फिर वो छायावादी युग में आइए या उत्तर छायावादी युग में आइए, फिर प्रगतिशील साहित्य लिखे जाने लगे और फिर प्रयोग होने लगा और प्रयोग के बाद फिर नई कविता या फिर समकालीन हिंदी कविता। अगर हम इसको गद्य के साथ साथ ही लेके चलें, यहाँ कविता का अर्थ आप गद्य से भी ले सकते हैं, क्योंकि साहित्य में हमने अपनी रुचि के हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से गद्य और पद्य रखा है, किंतु साहित्य साहित्य है। अब आज के विषय में हमने कहानी और उपन्यासों को चुना है, और जब हम कहानी प्लस उपन्यास तो इसका एक शब्द बन जाता है, उसको हम कहते हैं कथा साहित्य। और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि ये कहानी और उपन्यास ये गद्य की दो सबसे महत्वपूर्ण विधाएँ हैं, और जिनका अधिक से अधिक विकास जो है वो इसी आधुनिक काल में ही हुआ है, आधुनिक काल में हुआ है। कहानी के विषय में कहा जाता है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की कहानी हिंदी की पहली कहानी थी। तो हिंदी कहानी की अगर समूचे विकास क्रम को अगर हम यहाँ से पढ़ना शुरू करें तो इसके पांच इसके हम क्रम गिन सकते हैं। सबसे पहला आरंभिक हिंदी कहानी, उसके बाद प्रेमचंद युगीन हिंदी कहानी, उसके बाद प्रेमचंदोत्तर हिंदी कहानी, और उसके बाद स्वातंत्र्योत्तर हिंदी कहानी। यानी प्रेमचंद के छत्तीस अड़तीस के बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच के 11 साल 12 साल के समय को हम प्रेमचंदोत्तर युग कहेंगे, और सैंतालीस की स्वतंत्रता के बाद जो लिखा गया उसको स्वातंत्र्योत्तर। और फिर उसके बाद सन साठ के बाद से आप इसको समकालीन हिंदी कहानी में रख सकते हैं। तो आरंभिक हिंदी कहानी की बात अगर हम करें तो आरंभिक हिंदी कहानी का जैसा मैंने आपको स्लाइड में दिखाया था कि उसने कहा था इंदुमती, केशव प्रसाद सिंह की कहानी थी आपत्तियों का पहाड़, या इनकी कार्तिक प्रसाद खत्री की कहानी थी दामोदर राव की आत्मकहानी, या और आत्मकथात्मक कहानियों में अगर हम आए तो पार्वती नंदन की प्रेम की फुहारा। तो ये सब कहानियां कौन सी हैं? अच्छा अभिषेक जी, ये एक सवाल डाल दीजिए कि ये जो मैंने नाम दिए हैं, क्या ये कहानी हमारे विद्यार्थियों में से किसी ने इन कहानियों को पढ़ा है? अगर नहीं पढ़ा है तो वो मुझसे पूछें, हम उनको लिंक देंगे। बहुत सी पुरानी कहानियां तो आपको जो महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय वर्धा की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, हिंदी समय, बहुत सी कहानियां आपको वहां पढ़ने को मिल जाएंगी, पुरानी पुरानी कहानियां। और अगर नहीं मिलती हैं तो आप मुझे बताएं, मैं प्रयास करूंगा कि वो कहानी अगर आपकी पढ़ने की इच्छा हो। ये मैंने मेरे दिमाग में इसीलिए आ गया बीच में पूछने का कि जब हम ये चर्चा कर रहे हैं कि इंदुमती, हो सकता है अधिकांश विद्यार्थियों ने आ, उसने कहा था पढ़ी हो, लेकिन इंदुमती किसी ने पढ़ी है? मैं बहुत सारे विद्यार्थियों को देख रहा हूं, जरा विद्यार्थी लोग हाथ उठाएं जिन्होंने इंदुमती कहानी पढ़ी है किशोरीलाल गोस्वामी की। मैं देख रहा हूं सभी विद्यार्थियों को, यहाँ पर कई लोग स्क्रीन पर हैं। नहीं पर नहीं, सागर का कह रही है नहीं पढ़ी है। लता ओझा जी मीटिंग से चली गई। जी सर उसने कहा था पढ़ी है, ये कह रही है प्रियंका जी, ठीक है। और बताइए। कमल पटनायक जी कह रहे हैं नहीं पढ़ी। सही कृष्णा मलिक जी कह रहे हैं नहीं पढ़ी, नहीं पढ़ी। स्वप्ना साहू नहीं पढ़ी। पूजा यादव कह रही हैं पढ़े हैं। कौन सी कहानी की बात कर रहे हैं? मैं इंदुमती की पूछ रहा हूं, उसने कहा थी कि नहीं? उसने कहा था तो अधिकांश विद्यार्थियों ने पढ़ी है। मैं इंदुमती की पूछ रहा हूं। इंदुमती किशोरीलाल गोस्वामी जी की कहानी नहीं पढ़ी ना को? हाँ, तो मैं ये इसलिए मैंने आ, सवाल पूछा है कि इंदुमती किशोरीलाल गोस्वामी की कहानी है, यदि आप उस कहानी को पढ़ें और आजकल की कहानियों को पढ़ें तो आपको उस समय का साहित्यकार क्या सोचता था, कैसे लिखता था। अमित जी आप दो जगह से लॉग इन है, एक जगह से लॉग आउट करिए। तो उस जगह जैसे कि आप देखिए, अब आज के समय में जो कहानी लिखता है व्यक्ति, रचनाकार, तो उसमें वो जो शब्द प्रयोग करता है, मैं एक सीधे सीधे उदाहरण लेता हूं इंदुमती का, आज से आप लीजिए। आज आपने कोई कहानी शायद ही ऐसी पढ़ी हो जिसमें स्त्री शब्द का प्रयोग हो, और अगर स्त्री शब्द का प्रयोग होगा भी तो अगर मैं अंग्रेजी का सहारा लूं तो स्त्री शब्द का प्रयोग लेडीज के लिए होगा, लेडी के लिए होगा। आप सहमत हैं जी? तो स्त्री शब्द का प्रयोग लेडी के लिए है, लेकिन जब किशोरीलाल गोस्वामी की कहानी आप पढ़ेंगे तो वहां पर जब स्त्री शब्द का आता है तो वो बुढ़ा बाबा जब कहता है और स्त्री शब्द का प्रयोग करता है तो मेरी स्त्री, इब्राहिम लोदी ने आक्रमण किया, जब उन्होंने आक्रमण किया सारा शहर घेर लिया गया और मेरी स्त्री ने आत्महत्या कर ली, तो वहां स्त्री का शब्द पत्नी के लिए। आधुनिक काल का कोई कहानीकार स्त्री शब्द का प्रयोग पत्नी के लिए नहीं कर रहा है। आपको समझ में आया कि शब्दों का प्रयोग, रूप विधान, कथा शिल्प, संज्ञाएं, विशेषण, इन सब में कितना परिवर्तन एक युग में, सौ सवा सौ वर्षों के युग में हुआ है। चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी जी ने आज से सौ वर्ष पहले, सवा सौ वर्ष पहले जो लिख, सौ वर्ष 1919 और आज 2020 सौ वर्ष पहले जो लिखा, वह जो जो शब्द प्रयोग किए गए हैं, जो भाव व्यंजना में, अभिधा में, वो आज उतने शर्मीले भाव नहीं रह गए हैं। किस, वह पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई? धत! ये जो अभिव्यक्ति है, ये जो सहजता है, ये जो शालीनता है, ये जो प्राकृतिक भाव आज के कहानीकार के पास शायद समय कम है, गति बहुत ज़्यादा है, शब्द बहुत ज़्यादा है, प्रौद्योगिकी का साथ है, इस कारण शब्दों के चयन का बहुत अधिक परिश्रम करने का भाव भी नहीं है। पहले कथाकार, कहानीकार, उपन्यासकार एक शब्द चुनने के लिए घंटों घंटों, बल्कि कई कई दिन, कई कई पहर वहाँ क्या शब्द लाना है उसके ऊपर चिंतन मनन किया करते। लेकिन आज के कहानीकार के पास, आज के उपन्यासकार के पास वह धीरज नहीं। सहज पके सो मीठो होए, सहज का पकना नहीं है। आज का कहानीकार, आज का उपन्यासकार एक तरह से जिसको अंग्रेजी में कहते हैं इंक्यूबेशन टर्म्स में बहुत जल्दी पका हुआ है। आपने मोबाइल खरीदा, आपने लैपटॉप खरीदा, आपने कुछ लिखना सीखा, कुछ पढ़ना सीखा और फेसबुक पर गए, व्हाट्सएप पर गए और तुरंत आपने एक कहानी कहीं से देख के, सुन के और तुरंत लिख दी, तो कहानी पब्लिश हो गई। यानी पब्लिश हो गई यानी आपकी फेसबुक वॉल पर या आपके व्हाट्सएप समूह में चली गई। आपने न मेहनत से लिखी, न आपने बहुत चिंतन किया, न विचार किया, न कुछ भावों को आपने मन मस्तिष्क हृदय में पकने का समय दिया। आपने जितनी जल्दी में लिखी और फेसबुक में डाली, व्हाट्सएप में डाली, उतनी ही जल्दी पढ़ने वालों ने बिना पढ़े उस पर लाइक मारा, उसको टिक बनाया, कोई इमोजी बनाई, वाह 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 लिखा, न उन्होंने पढ़ी और वो आगे बढ़ गए। यही वो कारण है कि कोई भी कालजयी कृति आपको आज इतने बड़े समाज में, संसार में, लेखकों के, कवियों के इतना बड़ा महासमुद्र है और आप सुबह से शाम तक व्हाट्सएप पढ़ते रहिए, सुबह से शाम तक व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप पढ़ते रहिए, फेसबुक में पढ़ते रहिए, लेकिन शाम को अगर मैं आपसे पूछूँ कि पूरे दिन में जो भी आपने पढ़ा, मुझे एक पेज में एक दस पंक्तियाँ वो लिख दीजिए जो आपको याद रह गई, तो ये मेरा दावा है कि आप शाम को दस पंक्ति नहीं लिख पाएँगे जो आपने सारे दिन में पढ़ा था उसमें से आपको याद रह गई हो। लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। तो ये मेरे बताने का अभिप्राय था कि जब साहित्यकार डूब कर लिखता है और वह जो लिखता है वो कालजयी रचना बनती है। आज सौ वर्ष बाद भी आप उसने कहा था पढ़िए, इंदुमती पढ़िए, या ये जो है प्रेम की फुहारा पढ़िए पार्वती नंदन की, और फिर आज के किसी कहानीकार की आप कहानी पढ़ लीजिए, आपको दोनों का अंतर समझ में आ जाएगा। इंदुमती कहानी में जो शिल्प है, जो कैनवास है, एक लड़की जिसने कि बचपन से अपनी माँ के मरने के बाद वन में अपने बाप के साथ रहती है, पिता के साथ रहती है, एक किसी युवक से उसका परिचय होता है, जंगल में वो आता है, और कितना शाश्वत, नैसर्गिक, प्राकृतिक और शालीन प्रेम का वर्णन है इंदुमती में। कोई फूहड़पन नहीं है, कोई भौंडापन नहीं है, कहीं अश्लीलता नहीं है, कहीं कोई जल्दी नहीं है। चरणबद्ध तरीके से जिस तरह से जीवन चलता है उस तरीके से जब साहित्यकार साहित्य रचता है तब वह साहित्य हमारे बुद्धि में नहीं, हृदय में जाता है।
ये जो वर्णन हम आज के गद्य साहित्य के कालानुक्रम वर्णन को पढ़ रहे हैं, वो इसलिए कि हम हर युग के साहित्यकार की मनस्थिति, मानसिकता, उसका कथा विधान, उसका शिल्प, उस समय की उसकी परिस्थितियाँ, उस समय की सामाजिक, पारिवारिक, राष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय वो परिस्थितियाँ और कुछ ऐसी अपरोक्ष स्थितियाँ जो कि हर व्यक्ति को प्रभावित अवश्य करती हैं। उस समय की बाढ़ की विभीषिकाएँ, उस समय के युद्ध की विभीषिकाएँ, भुखमरी, महामारी। आपको पता है 1919 1918 में भी कितनी महामारी आई थी? प्लेग की इतनी महामारी फैली थी कि एक एक घर से पाँच पाँच लाशें उठती थी। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कुल्ली भाट लिखा है। उस समय त्रिपाठी निराला जी के घर से एक ही दिन में पाँच पाँच अर्थियाँ उठी थी। तो उन संवेदनाओं में डूब के जो साहित्यकार लिखते थे, वो साहित्य आपको आधुनिक काल से पहले का साहित्य मिलेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आज साहित्य संवेदनात्मक नहीं है, अवश्य है, लेकिन एक अंतर के रूप में इतना मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब आप आइए कि जो भारतेंदु युग की जो कहानी का प्रारंभ हुआ था, वो उस समय सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती थी कहानी, और कहानी का लेखन होता था और कहानियों के प्रस्तुति के लिए रंगमंच का सहारा लिया जाता था। अब यहीं से नाटक भी आ जाता है। नाटक और कहानी यद्यपि दो अलग विधाएँ हैं, लेकिन कुछ कहानीकारों की कहानी आप ऐसे भी पाएँगे जिनका बड़ी आसानी से मंचन भी होता है। और नाटक लिखना एक तरह से नाटककार का एक अलग विधा का प्रयास है, जहाँ वह विभिन्न पात्रों का, पात्रों के मुँह से बोले जाने वाले शब्दों को अलग अलग लिखता है। पूजा ने ये कहा, सागरिका ने ये कहा, इन्होंने ये कहा, अमित जी ने ये कहा, तो उसके आगे नाम के जैसे स्कंदगुप्त, तो इस भारतेंदु हरिश्चंद्र के बहुत से नाटक हैं, रामकुमार वर्मा जी के बहुत से नाटक हैं। तो इन नाटकों की जो विधा है वह निश्चित रूप से रंगमंच को ध्यान में रख के उनकी रचना की जाती थी। लेकिन यहाँ पर मैं ये बता देना भी ठीक समझता हूँ कि कुछ कहानी भी इतनी सजीव कहानी है, इतनी जीवंत कहानियाँ हैं कि उनका भी मंचन बड़े आसानी से आज के युग में भी किया जा रहा है, अभी भी किया जा रहा है। प्रेमचंद की बहुत सी कहानियों का मंचन आप देखेंगे, प्रेमचंद की बहुत सी कहानियों का नाट्य रूपांतरण आप देखेंगे।
ठीक है? तो रंगमंच जो है वो नाटक का एक माध्यम है, जिसमें कि कहानी के अंतर में, अंतर्गत जो पात्र हैं, उनकी गतिविधियों के माध्यम से संदेश दिया जाता है। अच्छा अब हमारी जो साहित्य की प्रवृत्ति है, वह प्रभावित होती रही है आंदोलनों से। जैसे सामाजिक आंदोलन भी प्रभावित करते हैं कहानीकार को, कुछ आर्थिक आंदोलन भी प्रभावित करते हैं, राष्ट्रीय आंदोलन भी प्रभावित करते हैं और धार्मिक आंदोलन भी प्रभावित करते हैं। सत्यार्थ प्रकाश पूरी की पूरी रचना एक धार्मिक रचना है, लेकिन हिंदी साहित्य की एक बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। तो कथाकार, उपन्यासकार, कहानीकार अपने आसपास के परिवेश से मुक्त नहीं हो सकता। श्रीकांत श्रीकांत वर्मा की कुछ पंक्तियाँ आचार्य विष्णुकांत शास्त्री हमेशा उद्धृत किया करते थे कि मैं चाहता तो बच सकता था, मैं चाहता तो बच सकता था, पर मैं बच नहीं सका। जिसने सहा नहीं वह क्या लिखेगा, जो कराहा नहीं वह क्या लिखेगा। तो ये कराह जो जीवन की अंतरतम अनुभूति तक कोई भाव पहुँचता है और वहाँ से फिर जब शब्द आते हैं तो वो कहानी या वो उपन्यास हमें, आपको, पाठक को अपना सा लगने लगता है और वही कहानी, वही उपन्यास फिर जीवन भर चलता है। उसी को लोग पढ़ना चाहते हैं। बहुत बौद्धिक नहीं, हार्दिक। बुद्धि की सीमा है, हृदय के स्नेह की सीमा नहीं है। इसीलिए जो बंधन में होता है वो ज्यादा मुक्त नहीं रहता, और जो मुक्त होता है वो प्रेम होता है। तो अधिकांश रचनाएँ जो इस कसौटी पर लिखी गई, बौद्धिकता के प्रयास में जो रचनाएँ लिखी गई वो बहुत दिन नहीं चली, लेकिन जो भाव से लिखी गई किसी भी युग में, चाहे भारतेंदु युग में चाहे आज के युग में, वो हमेशा चलती। तो ये हम क्यों पढ़ते हैं, ये जो हम आपको बता रहे हैं, ये आधुनिक काल, भारतेंदु काल, प्रेमचंद काल, द्विवेदी काल, शुक्ल काल, ये किस लिए? जब हम हिंदी साहित्य की या किसी भी साहित्य की विकास यात्रा जानना चाहते हैं तो ये हमें उसमें पड़ाव मिलते हैं, हमारी कसौटियाँ होती हैं कि विकास यात्रा को हम कैसे जानें। कैसे जानते हैं? बदलते हुए संदर्भ। संदर्भों के विषय में मैंने आपको बताया कि आज की कहानी में आपको मोबाइल मिलेगा, कंप्यूटर मिलेगा, गाड़ी मिलेगी। उस दौर की कहानी में आपको घोड़ा मिलेगा, हाथी मिलेगा, बैलगाड़ी मिलेगी।
संदर्भ बदल गए, तांगा मिलेगा, यहाँ कार मिलेगी, वहाँ टमटम मिलेगी। टमटम शब्द किसी ने सुना है? टमटम पढ़िएगा, टमटम प्रेमचंद के कई उसमें आता है टमटम। एक गाड़ी, अच्छी गाड़ी, एक तो बैलगाड़ी जो कि किसान के पास होती है, एक टमटम जो शहरी लोगों के पास वैसी ही एक गाड़ी, घोड़ा गाड़ी जिसमें कहीं एक मोटर भी फिट हो जाती थी, एक पालकी होती थी जिसको लोग खींचते थे। तो ये शब्द, ये संदर्भ आज आपको कहीं नहीं मिलेंगे, पालकी शब्द नहीं मिलेगा। आज आपको कार मिलेगी, बाइक मिलेगी, ये शब्द मिलेंगे। तो ये क्या है? ये बदलते हुए संदर्भ हैं। तो जब विषय वस्तु बदलती है, संरचना बदलती है, फिर उसके साथ साथ क्या होता है? फिर एक दृष्टिकोण बदलता है। साहित्यकार का एक काल से दूसरे कालखंड में दृष्टिकोण बदलता है। उस समय का साहित्य स्वांतः सुखाय, सत्यम शिवम सुंदरम की कसौटी के साहित्य और आज का बौद्धिक साहित्य, प्रकाशन की चाहत का साहित्य, धन की लालसा का साहित्य, तो इन परिस्थितियों में जब दृष्टिकोण बदलता है तो साहित्यकार का दृष्टिकोण साहित्य की दिशा बदलता है। आंदोलनों की पृष्ठभूमि और महत्व निश्चित रूप से निर्विवाद है, होता है, और आंदोलनों के कारण, धार्मिक हों, सामाजिक हों, आंदोलनों के कारण हमारे साहित्यकार की भाषा का वैशिष्ट्य बदलता है। किस प्रकार की भाषा का उपयोग कर रहा है, यह भाषा उसके साथ क्या जुड़ा हुआ है। यदि वो धार्मिक प्रवृत्ति का साहित्यकार है तो उसकी शब्दावली धर्म से संबंधित आएगी। जैसे एक शब्द आप चार छह जगह पढ़ेंगे, वह परलोक सिधार गया, वह निपट गया, उसकी मृत्यु हो गई, वह चल बसा, वह पंच तत्व में विलीन हो गया, उसकी आत्मा परमात्मा में मिल गई। यानी एक मृत्यु के लिए ये मैंने जो आपको आठ नौ पंक्तियाँ बताई, ये कहाँ से आई? ये साहित्यकार की अपनी पृष्ठभूमि और उन प्रेरक तत्वों से उसकी शब्द संपदा तैयार होती है जिस आंदोलन से या जिस पृष्ठभूमि से वो प्रभावित होता है, जहाँ से उसका सृजन हुआ है।
तो एक और इसमें विषय आता है साहित्य का, एक विषय आता है वर्ग विमर्श। साहित्य जो पहले का साहित्य था, अब वो साहित्य कहीं कहीं करीब 1990-80 के बाद से, बल्कि 80-85 के बाद से वर्ग साहित्य की रचना होने लगी। वर्ग साहित्य कैसे? स्त्री विमर्श, दलित विमर्श, श्रमिक विमर्श, शहरी विमर्श, ग्रामीण विमर्श। खासतौर से इसमें दलित विमर्श एक अलग धारा जैसी बनने लगी। यद्यपि व्यक्तिगत रूप से मैं इस बात का ज़्यादा पक्षधर नहीं हूं कि किसी भी साहित्य को ऐसे शब्द दिए जाएं कि दलित विमर्श के, ब्राह्मण विमर्श के, ये विमर्श कोई आवश्यक नहीं है। हाँ, ये बात अलग है कि वह कथाकार हमारी जिस सामाजिक व्यवस्था से आया है, वह पीड़ा, वह पृष्ठभूमि, वो तो हर एक के साथ है। किसी भी साहित्यकार के साथ वो जिस अपनी पृष्ठभूमि को नहीं भूल सकता है, वो अपनी जड़ से आया है, कहानी है वो अपनी जड़ की जड़ में ही लिखी जाएगी, जिस जड़ का वो व्यक्ति होगा कहानीकार होगा। तो साहित्य अब लेकिन ये हो क्या गया, ये कुछ ऐसे हो गया जैसे कि अगर आप लोग कुछ बहुत पहले की आपको नहीं पता होगी, आप लोग सभी विद्यार्थी हैं, मैं आज से चालीस वर्ष पहले चालीस वर्ष पहले एक ही शहर में दो तीन डॉक्टर हुआ करते थे और वो डॉक्टर खांसी जुकाम से लेके जो संभव होता वो सारे इलाज करता था। लेकिन आज आज आप देखिए, आज आपको MD medicine, MD anaesthesia, MD general medicine, MD gynae, ENT, surgical, uro, abdominal, ortho, endocrinologist, कितनी कितनी शाखाएं आपको चिकित्सकीय विज्ञान में मिलती हैं। तो ये जो विमर्श के नाम से जो रचा जा रहा है, मैं ये समझता हूं कि ये एक शाखा विशेष का ही अध्ययन है, यद्यपि वो हमारे साहित्यकार की मूल जमात के ही लोग हैं, और मैं उसको कभी भी दलित विमर्श या स्त्री विमर्श या पुरुष विमर्श इस रूप में साहित्य को नहीं देखता। यद्यपि हमारी एक मित्र हैं, शायद आप लोग कोई परिचित हों, अलका सिन्हा जी, उन्होंने एक उपन्यास दो वर्ष पहले लिखा, उपन्यास का नाम ही लिखा जीमेल एक्सप्रेस, कहीं आपको मिले तो पढ़िएगा। अब सोचिए कि उस उपन्यासकार ने जीमेल एक्सप्रेस उपन्यास लिखा है, और अभिषेक जी आप जरूर पढ़िएगा उसको, कहीं से मिल जाए तो।
कि स्त्री विमर्श में तो स्त्रियाँ अधिकांश स्त्रियों की चर्चाएँ करती हैं। स्त्रियों के विषयों को, उनकी रसोई को, उनकी दोहरी ज़िंदगी को, उनके दोहरे उत्तरदायित्व को, घर को, परिवार को और कार्यालय को या उनके साथ हो रहे अत्याचार को या विभेद को या बचपन की जो उनके साथ भेदभाव परिवार ने, माँ ने, पिता ने, समाज ने किया उनको या उनके साथ यदि कोई अशोभनीय घटना हुई उसको तो इसको हम स्त्री विमर्श में अधिकांश स्त्रियाँ लिखने लगी और वो उसमें बहुत सारे लोग हैं। उसमें आत्मकथा भी लिखी गई, उसमें संस्मरण भी लिखे गए, उसमें रेखा चित्र भी लिखे गए, उसमें उपन्यास भी लिखे गए, कविताएँ भी लिखी गई। मीरा पुरवार हैं, बहुत अच्छी रचनाएँ लिखती हैं, फेसबुक में कभी पढ़िएगा, मीरा पुरवार हिंदी में डालिए। तो ये स्त्रियाँ स्त्री विमर्श की रचनाएँ लिखने लगी, लिख रही हैं, लेकिन अलका सिन्हा जी ने जीमेल एक्सप्रेस नाम का उपन्यास स्त्री होते हुए पुरुष के ऊपर लिखा। यानी वो सारा का, वो उपन्यास पुरुष पात्र का है, उसमें मुख्य नायक पुरुष है। तो ये उदाहरण मैंने क्यों दिया कि साहित्यकार साहित्यकार होता है, वह अपने अंतर भाव को प्रस्तुत कर रहा है, उसको एक एक नायक चाहिए, उस नायक को चुनाव वह अपनी लेखनी में स्त्री भी कर सकता है, पुरुष भी कर सकता है। कभी कभी रेखा चित्र जो लिखा जाता है, जो कि कथा साहित्य का रेखा चित्र में न स्त्री है न पुरुष है, एक और प्राणी है, गिल्लू, गौरा, महादेवी वर्मा के पढ़े रेखा चित्र आप लोगों ने किसी ने? महादेवी वर्मा के रेखा चित्र पढ़े हैं किसी ने? गिल्लू, गौरा, उनके नहीं पढ़े पढ़े हैं? जी सर, कई लोगों ने पढ़े हैं, बहुत अच्छे, ये पढ़िए, ठीक है। एक एक मेरा रेखा चित्र है और जॉन नहीं रहा या ओ नन्हे से परिश्ते, अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं उसे शेयर करूँगा बाद में। तो ये क्या है कि रचनाकार समाज को जो देना चाहता है, जब गौरा पढ़ा है, अच्छा प्रीति जी ने गौरा पढ़ा है, तो उस दौर में, अब यानी कि हम 1900 की बात कर रहे हैं, तो उस दौर में जो कहानियाँ लिखी गई थी, जैसे मैंने आपको तीन चार नाम बताए, और नाम आप नोट कर सकते हैं, जैसे कि प्रेम की फुहारा के बाद आ, सरस्वती, जब सरस, अच्छा एक चीज मैं बता दूँ, कहानी का जो बड़ा स्वर्णिम युग रहा वो सरस्वती पत्रिका से जरूर जुड़ा हुआ रहा। तो उस दौर की, उस दौर के कहानीकारों के सामने एक सबसे बड़ी चुनौती, अच्छा कहानी इतनी जल्दी परिपक्व कैसे हो गई?
हमारे यहाँ हिंदी कहानी इतनी अच्छी कैसे लिखी जाने लगी? तो मुझे इसके अध्ययन करते हुए समझ में आया कि जो हमारे प्रारंभिक कहानीकार थे, उन्होंने अपने शुरुआत की कहानियाँ ही इतनी अच्छी लिख दी, इतनी परिपक्व कहानी लिख दी, इतनी चुनौती, इतनी बड़ी चुनौती उन्होंने पेश कर दी अपनी शुरुआत की ही कहानियों में कि उसके बाद में जो जो साहित्यकार आए, उनके सामने ये एक संकट हुआ कि अगर अच्छा नहीं लिखा तो छपेगा नहीं सरस्वती में, जमाना में नहीं छपेगा। तो इसलिए अधकचरी कहानियाँ आपको प्रारंभिक काल में नहीं मिलेंगी। उस समय सब एक से एक गठी हुई, गठीली, जिनका कि गद्य सौष्ठव, वाक्य विन्यास, व्याकरण, जिनका शिल्प, जिनकी कथा वस्तु, जिनका संदेश बहुत साफ़ होता था, आपको उस दौर की कहानियाँ मिलेंगी। और वो सब कहानियाँ अगर आप कभी पढ़ें तो आप पढ़ सकते हैं कि ग्यारह वर्ष का समय रामचंद्र शुक्ल जी की थी, पंडित और पंडितानी गिरिजादत्त वाजपेयी की थी, धुलाई वाली बंग महिला। अगर आप इनमें से देखें तो इनमें एक चर्चा और भी चलती रहती है कि इनमें हिंदी की पहली कौन सी मौलिक कहानी है। मैं उस विषय में आज नहीं जाऊँगा, वो उन चीजों को छोड़ दीजिए, क्योंकि इन कहानियों में अगर हम कुछ चीजें कॉमन, यानी कि सब चीजें जो उस समय की आदर्श चीजें हैं, मार्मिकता है, भावुकता है, उनका जो भाव प्रभाव, भाव प्रधानता है, विषय वस्तु है, संदेश है, उनका जो कसावट है उनकी, तो इन सब में सब कहानियाँ एक से बढ़कर एक हैं। इसलिए मैं उसमें पहली दूसरी कहानी के विवाद में हम नहीं जाएँगे। अच्छा, अब इसके बाद अगर हम मौलिक कहानी के इससे बाहर चलेंगे तो एक और कहानी बहुत अच्छी आपको उस दौर की पढ़ने को मिलेगी, एक टोकरी भर मट्टी। तो जब एक टोकरी भर मट्टी आप पढ़ेंगे, ये छत्तीसगढ़ मित्र में छपी थी माधव सप्रे की, तो वो इन चारों पाँचों कहानियों के भाव से आपको एकदम एक अलग तरह की कहानी मिलेगी जो इंदुमती में और उसने कहा में नहीं है। तो कहानी का विकास एक ऐसा विकास जो मुझे समझ में आया वो ये है कि कहानी हमारे जीवन से सबसे नजदीक की विधा है, सबसे नजदीक की। और देखिए मैं अपनी बात को सिद्ध कर सकता हूं। कैसे? हम सब बचपन में अपनी माँ के पास, दादी के पास, नानी के पास, चाची के पास, ताई के पास, किसी के पास भी रात को सोते समय हमने क्या कहा? दादी कहानी सुनाओ।
कहा ना, नानी कहानी सुनाओ। और वो जो कहानी हमारी दादी ने या नानी ने या माँ ने हमें सुनाई, तो वो कोई बहुत बड़े साहित्यकार लोग नहीं थे, लेकिन वो जीवन के अनुभवी लोग थे। और हमारा उनसे और उनका हमसे एक संबंध था। वो जीवन के अनुभव से तपे हुए लोग थे, हमसे उनका भाव संबंध था, इसीलिए उन्होंने अपने जीवन के अनुभवों से हमको वो कहानियाँ सुनाई जो वो हमें बनाना चाहते थे। मेरी बात समझ रहे हैं आप? उन्होंने हमको वो कहानियाँ सुनाई जो वो हमें बनाना चाहते थे, या जो उन्होंने अपने जीवन में चाहा था, भोगा था, झेला था, जिन चीजों ने उनको तपाया था। अब एक रचनाकार जो लिख देता है वो तो सब कुछ लिख देता है, लेकिन मैं अपने जीवन में उन लोगों को भी कथाकार, उपन्यासकार, कहानीकार मानता हूँ जिन्होंने अपने जीवन की घटनाओं को, अपने जीवन के अनुभवों को आपको बताया, आपको सुनाया, आपको उन चीजों से परिचित कराया। तो ये कहानियाँ हमारे जीवन में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। और एक किसी का एक शेर भी है बहुत अच्छा कि ता उम्र न चले तो कहानी क्या, ता उम्र न चले तो कहानी क्या। और आप लोग थोड़ा खुश हो जाएँगे इस बात पर कि ता उम्र न चले तो कहानी क्या, और रात भर न जगे तो जवानी क्या। तो रात भर जगने की प्रक्रिया को भी हर कहानीकार ने अपने विषय में शामिल किया है। तो अगर हम कहानी की विकास यात्रा का अगर प्रारंभिक बिंदु लें तो ये सन अठारह सौ सत्तासी के आसपास से प्रारंभ होता है और ऐसा माना जाता है कि सबसे पहले अगर हम उस दौर की कहानियों की चर्चा करेंगे तो प्रणयनी, परिणय नाम से जो कहानी आती है, अगर हम वहाँ से इसका प्रारंभ मान सकते हैं। तो अब मैं इसमें आपको कुछ उस दौर के कहानीकारों के नाम से जैसे परिचय कराऊं, जैसे सदल मिश्र हैं, लल्लू लाल, ये सब प्रेमचंद के पहले के हैं, ठीक है। और प्राचीन हिंदी कहानी के रूप में इन्होंने जो लिखा, सैयद इंशाअल्लाह खान रानी केतकी की कहानी लिखा। तो मैंने एक स्लाइड में आपको दिखाया भी था कि इन लोगों के बीच में हिंदी की प्रथम कहानी होने का एक विवाद चलता रहता है।
इनको उस दौर की कहानियों को हिंदी कहानी का बाल्यकाल भी कहा जाता है। तो अब अब आते हैं हम भारतेंदु युग में। तो भारतेंदु युग की जो कहानीकार हैं, उनमें निबंधात्मकता ज़्यादा है, वो थोड़ा बड़ी कहानी लिखते थे। उनमें कहानी में निबंध है, थोड़ा उपदेश ज़्यादा है, लेकिन रस बहुत अद्भुत है। अद्भुत रस मिलेगा आपको उस दौर के। तो उस दौर के जो कहानीकार हैं, उनमें बहुत अच्छा आपका भाषा शिल्प है, संवेदनाएँ बहुत अच्छी उकेर के लाते हैं। आप देखिए, वो शुरू करेंगे तो एक दिन ऐसे ही चबूतरे पर बैठे हुए सामने से देख रहे हैं कि दो लोग जा रहे हैं। तो बड़ा एक बड़ा प्राकृतिक दृश्य वो उकेर के लाते थे, जैसे बिल्कुल एक कहानीकार आपके सामने बैठा हुआ कहानी लिख रहा है। उनके पास बड़ी अच्छी संवेदनाएँ थी, उद्देश्य था। आप देखिए, उद्देश्य की प्रगाढ़ता और उद्देश्य की जो प्रखरता है वो समझिए आप। कहानीकार जब एक कहानी लिख रहा होता है तो चार पेज, छह पेज, आठ पेज की कहानी उसे अगर लिखनी है, लिखना उसके मन में बना हुआ है, तो सबसे पहले उसके सामने एक उद्देश्य आया। अब उस उद्देश्य को शब्दों में ढालने के लिए उसने पात्रों की रचना की। ये पात्र हो सकता है उसको अपने आसपास में ही मिल जाए। दो चीज़ें समझिए, एक तो पात्र आधारित कहानी, पात्र आधारित कहानी हो सकता है उद्देश्य परक न हो, उसका लिखने का कोई उद्देश्य न हो, उसमें पात्र महत्वपूर्ण है। जैसे आपने अपने घर के चारों तरफ़, अपने घर में या अपने आसपास में किसी को देखा जो कि आपकी नजर में बहुत ही कर्तव्यनिष्ठ, बहुत ही शालीन या विनम्र या कर्मठ या क्रोधी या परिश्रमी या बहुत अच्छा विद्वान या बहुत अच्छा बेवकूफ, इस तरह का आपने किसी को पात्र पाया, कुछ संवेदनाएँ आपकी उससे जुड़ी, आपने उस पात्र को केंद्रित करके उसकी जीवनचर्या के आधार पर एक कहानी लिखी। हो सकता है आपके अंदर का कहानीकार उस पात्र के जीवन क्रम में से कुछ संदेश कहानी के अंत में लिख दे, जिसमें फिर आदर्श ही आएगा। रामदरस मिश्र की कुछ कहानी आप देखेंगे तो वो बड़ी कहानियों का कहानियों का एक संसार रचा हुआ है उनके, और अंत में वो एक जगह, एक किसी कहानी में तो प्रोफेसर रामदास मिश्र जी उस पात्र को ही उस आग में कूद के अपने उस लोभी चाचा के बेटे या नाती को बचा के लाने के क्रम में बाहर वो ला के उस बच्चे को रख देता है और वो खुद उस आग में जल के भस्म हो जाता है। उसी चाचा के परिवार को बचाने के लिए जिस चाचा ने उसका घर द्वार सब छीन लिया था, कागजों में हेर फेर करके उसके सब ज़मीन जायदाद हड़प ली थी, खेत हड़प लिए थे और उसे मजबूर कर दिया था कि वो गाँव से बाहर चला गया। तो ऐसी कहानियाँ भी आपको मिलेंगी जो कि व्यक्ति परक भी होती हैं और उद्देश्य परक भी होती हैं। कुछ जगह आपको कहानियों में, उस दौर की कहानियों में बड़ी ऑल ऑफ़ सडन आकस्मिकता मिलेगी। सडनली कुछ हो गया, अचानक कुछ हो गया, जो कि आप अगर आज पढ़ेंगे उस दौर की कहानियों को, तो क्योंकि आज आप नई उम्र के लोग हैं, आप उस दौर की परिस्थितियों को नहीं जान पाएँगे, लेकिन अगर आप पढ़ेंगे और धीरे से अगर उस कहानी से आप जुड़ेंगे, तब आपको उस दौर का आनंद भी अनुभव होगा, जो कि यह दौर मिस कर रहा है, माइनस कर रहा है। तो प्रेमचंद युग की कहानियाँ, अधिकतर कहानियाँ जैसे पंच परमेश्वर प्रेमचंद की, ये 1907 उर्दू में लिखी गई थी और 1907 के बाद फिर प्रेमचंद ने हिंदी में भी लिखना शुरू किया। फिर 1916 में जब उनकी कहानी पे ये आई थी पंच परमेश्वर, सबसे पहली बार कहानी प्रकाशित हुई सरस्वती में। तो अब सोचिए कि पंच परमेश्वर उस दौर की कहानी है। क्यों? उस समय न सुप्रीम कोर्ट था, न हाई कोर्ट था, न डिस्ट्रिक्ट कोर्ट था। उस समय न्याय कहाँ होता था? एक गाँव के पाँच बड़े लोग बैठ गए। पाँच ही क्यों? आज सुप्रीम कोर्ट की पीठ बेंच बैठती है ना पाँच जजों की, कोई बहुत बड़ा निर्णय करना होता है तो पाँच जज बैठते हैं। तो उस दौर में भी यही चीज थी, बल्कि आज वहीं से नकल की गई। तो पाँच लोग बैठे, पाँच लोगों में बैठे तो ऐसा ना हो कि अगर चार बिठाओगे तो दो लोग एक मत के, दो लोग एक मत के, फिर निर्णय क्या होगा? इसलिए पाँच लोग बैठाए गए कि अगर दो लोग एक मत के हैं तो तीन लोग एक मत के होंगे, और एक आदमी एक मत का है तो चार लोग एक मत के होंगे। समझ रहे हैं? तो ये पंच परमेश्वर उस दौर की कहानी है। तो उसमें क्या था कि वो जो निर्णय करना है पंचों को, पंचों में अपनी आत्मा में वह विवेक आ जाए, वो बुद्धि आ जाए, वह ज्ञान आ जाए कि वो कोई भी सापेक्ष निर्णय न करें, स्वार्थ में निर्णय न करें। उस कहानी का उद्देश्य ये बताना रहा।
तो इसमें आपको क्या मिला इस कहानी में पंच परमेश्वर में? पंच परमेश्वर मेरे हिसाब से, बल्कि आपके पाठ्यक्रम में भी अगर हम उसको जोड़ें तो पंच परमेश्वर उस दौर की मनोवैज्ञानिक विश्लेषण की एक बड़ी ही खूबसूरत कहानी है। साइकोलॉजिकल एनालिटिक्स, साइकोलॉजिकल। आजकल तो कहानीकार ही एक बौद्धिक कहानी रच रहा है। आज का कहानीकार तो मनोविज्ञान को ध्यान में रख के ही कहानी रच रहा है, क्योंकि उसे अपनी कहानी का व्यापार करना है। उसकी कहानी किस वर्ग में जाएगी, कहाँ पढ़ी जाएगी, कौन सी पत्रिका में छपेगी, कौन सी, कौन से पब्लिशिंग हाउस से प्रकाशित होगी। आज का कहानीकार तो अलग ही कहानी रच रहा है। लेकिन मैं पंच परमेश्वर की चर्चा इसलिए कर रहा हूं कि पंच परमेश्वर उस दौर की कहानी है जिस दौर में सबसे पहले मनोवैज्ञानिक विश्लेषण की चर्चा आप देख सकते हैं कि जो पंच बैठा है उसका मनोविज्ञान क्या है। एक गांव का है, उसे अपने स्वार्थ भी ध्यान रहते हैं, उसे अपना दूसरों से संबंध भी ध्यान रहता है, उसे वो वृद्धा भी ध्यान रहती है, उसके साथ हुआ अन्याय भी ध्यान रहता है। तो ये सब कहानियों का एक दौर आपको उसे वहां पर मिलेगा। तो हिंदी कहानी के जो विकास में प्रेमचंद के साथ साथ एक बहुत बड़ा योगदान जयशंकर प्रसाद जी का भी है। उनकी कहानियां भी सरस्वती में, इंदु में जो कहानियां प्रकाशित होती रहीं, इन कहानियों ने प्रेमचंद ने और जयशंकर प्रसाद जी ने भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के उस दौर की बहुत अच्छी कहानियों की रचना की। और जैसे बहुत सी ऐसी कहानियां हैं जिनमें, हाँ, प्रसाद जी के साथ, प्रसाद जी का नाम आया, प्रसाद जी की कहानियों में थोड़ी सी ऐतिहासिक वृत्ति ज्यादा है। वो हमारे पौराणिक ऐतिहासिक पात्रों को लेकर उनकी कहानियां बहुत अच्छी हैं। तो अगर आपको इसमें कोई रुचि है तो आप प्रसाद जी की कहानियां जरूर पढ़ें, जैसे तानसेन है, रसिया बालम है, गुलाम है, जहां आरा है, मदन मृणालिनी है। ये सब क्या है, ये थोड़ी सी पौराणिकता है, थोड़े से ऐतिहासिक पात्र आपको इसमें मिलेंगे। क्योंकि प्रसाद जी क्या था कि प्रसाद जी मूलतः प्रेम और सौंदर्य के रचनाकार थे। तो जब उन्होंने कहानी भी लिखी ना, उनकी प्रवृत्ति बड़ी अंतर्मुखी थी, तो जब उन्होंने कहानी भी लिखी तो उन कहानियों में भी उनकी जो अंतर्मुखी प्रवृत्ति थी, वो कहानियां बड़े ही प्रेम की, सौंदर्य की, उनका एक बड़ा अलग तरह का उनका शिल्प है, गठन अलग है। तो प्रसाद जी को जरूर पढ़िए आप लोग। <coughs> अमित जी, हमारे पास कितना समय बचेगा?
सर अभी तो बारह सात बजे हैं, आप बारह बीस तक तो बोल सकते हैं प्रेजेंटेशन।
हाँ, अभी हमको, अब हम कहानी, कहानी युग से उपन्यास युग में भी तो आएंगे ना।
हाँ सर।
हाँ तो आ, मैं बच्चों से सभी से यही कहूँगा कि कहानी वाले विषय को आ, आप बड़े संजीदगी से लीजिए और ध्यान से पढ़िए और पढ़ते पढ़ते उनके नीचे आप लाइन खींचते चलिए, कथाकारों के नाम के नीचे, कहानीकारों के नाम के नीचे, उनकी रचनाओं के नाम के नीचे। और ये चीज इसलिए भी आवश्यक है कि आप ये एमए की परीक्षा तो दे ही लेंगे, इसमें मेरी शुभकामनाएँ कि आपके बहुत अच्छे अंक आए, लेकिन इसके साथ साथ एक चीज और भी है कि जब आप थोड़ा सा आगे जाएँगे तो जो प्रतियोगी परीक्षाएँ होती हैं उनमें भी आपको कहानी और कहानीकार के नाम की कहीं-कहीं मैचिंग के प्रश्न मिलते हैं, कहीं-कहीं किसी कहानीकार का नाम दिया जाएगा, इसकी कहानी कौन सी है, नीचे चार विकल्प दिए होंगे, उसमें से आपको बताना पड़ जाएगा। या कहीं कहानी का नाम दिया गया होगा, उसके चार कहानीकार होंगे। अब जैसे मैं आपसे सवाल पूछूँ, बताइए गुल की बन्नो किसकी कहानी है? कोई लिखो चैट बॉक्स में फटाफट, गुल की बन्नो कहानी किसकी है? गुल की बन्नो बताइए, गुल की बन्नो लिखिए। किसी ने नहीं लिखा, नहीं पढ़ा। गुल की बन्नो धर्मवीर भारती की कहानी है, है ना? तो जब आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। तो ये उस दौर के बहुत से आप कहानीकारों को आज उस दौर से लेके आज तक के बहुत बढ़िया कहानीकार हैं। आज एक और चीज है, जब से ये प्रकाशन उद्योग अच्छा हुआ है तब से बहुत अच्छी अच्छी कहानियों के संग्रह निकलने लगे हैं। बहुत अच्छी कहानी है। जैसे राजेंद्र यादव ने एक पुस्तक निकाली थी, उसका नाम दिया था उन्होंने एक दुनिया समानांतर। तो उसमें बहुत अच्छी कहानियाँ संकलित की गई, बहुत अच्छी कहानियाँ। और अज्ञेय का एक संकलन है पूरा, मेरी संपूर्ण कहानियाँ। हर कथाकार की, कहानीकार की, प्रेमचंद की समग्र कहानियाँ, प्रेमचंद की इक्यावन कहानियाँ, इस तरह से कहानियों के संग्रह। जब आपको शिवानी की कहानियों के बहुत अच्छे संग्रह हैं, राजेंद्र यादव के बहुत अच्छे संग्रह हैं, राजेंद्र यादव ने बहुत अच्छी कहानियाँ लिखी हैं और बहुत सारे संस्करण निकले हैं उनके, ठीक है। तो थोड़ा सा आ, आप इस पेपर की जब तैयारी करें तो मेरा ये सबको परामर्श रहेगा कि आपकी पुस्तक में जो जो संदर्भ दिए हुए हैं, अगर वो सारी किताबें आप ना भी खरीद पाएँ, लेकिन फिर भी आप महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण किताबें ज़रूर खरीदें या अपने पुस्तकालय में जाके लें। अमित जी, इग्नो आपका उड़ीसा विश्वविद्यालय का वो होता है ना, पुस्तकालय होता है ना?
जी सर जी सर है सर।
तो ये जो हमारे विद्यार्थी इस कक्षा में आते हैं, ये उन पुस्तकालय में भी जाते हैं?
सर हमारी सर रीजनल सेंटर होती है तो रीजनल सेंटर की सर अपनी पुस्तकालय नहीं होती हेडक्वार्टर में है सर हमारे पास पुस्तकालय।
अच्छा। तो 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 फिर मेरा आप एक सुझाव लिख लीजिए कि आप एक काम करिए कि अपने आसपास के सभी हिंदी के जो प्रोफेसर वर्ग है ना, उनको एक पत्र दीजिए अनुरोध करते हुए कि आदरणीय गुरुदेव, आपसे अनुरोध है कि आपके निजी पुस्तकालय में जितनी भी पुस्तकें आप चाहें हमारे इस क्षेत्रीय केंद्र को या हमारे इस उप केंद्र को दान करने की कृपा करें, जिससे कि हम उन्हें एक पुस्तकालय का रूप दें और हमारे विद्या, हमारे ओपन यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी समय समय पर आकर उन किताबों का लाभ उठा सकें।
जी जी। जी। बिल्कुल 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 सर।
तो आप देखिएगा कि आपको हज़ारों किताबें मिल जाएँगी, हज़ारों। आपके पास रखने की और व्यवस्थित रखने की जगह होनी चाहिए। ठीक है तो कहानियों के ही क्रम में और भी उसके प्रकार हो गए, जैसे नई कहानी है, सचेतन कहानी है, अकहानी है, सहज कहानी है। तो इसमें बहुत से लोग हैं, मोहन राकेश हैं, डॉक्टर महीप सिंह हैं, ये सब लोग इनमें अलग अलग तरह की इन्होंने कथा शिल्प, इनका विधान थोड़ा अलग हुआ, थोड़ा विषय वस्तु अलग हुई, थोड़ा रचना धर्मिता इनकी थोड़ी सी अलग होती है उन कहानियों को लिखने की, तो इन लोगों ने वो उस तरह की कहानियाँ भी लिखी हैं। तो जैसे सचेतन कहानी में प्रोफेसर महीप सिंह दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे, उनका बहुत बड़ा योगदान है। मनोहर चौहान ने भी बहुत सारा लिखा, कुलदीप बग्गा ने भी लिखा। अब आप इन कहानी, सचेतन कहानी को अगर आप उस दौर की कृष्णचंद्र की कहानी से या मंटो की कहानी से या अमृता प्रीतम की कहानी से जोड़ेंगे तो आपको एक बिल्कुल एक अंतर साफ़ समझ में आएगा। और मैं तो आपको ये कहूँगा, यदि आपकी थोड़ी सी रुचि किसी विद्यार्थी की अगर हो तो आप युग की कहानियों की एक एक दो दो तीन तीन कहानियाँ लीजिए कि ये तीन कहानी उस युग की मैं पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, ये तीन कहानी मैं उस युग की पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, ये तीन कहानी मैं उस युग की पढ़ूँगा या पढ़ूँगी। तो इस तरह से आपके पास पंद्रह सत्रह कहानियाँ होंगी और आप उनको एक या दो सिटिंग में पढ़िए क्रम से क्रम से। तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी एक ही भावुक व्यक्ति की या एक ही व्यक्ति जिसमें बहुत सारे लोग हैं, उन्हीं की कहानी पढ़ रहे हैं। वही जीवन एक गति है, एक क्रम है, विकसित होता जीवन।
विचारों में परिवर्तन जीवन, बदलती हुई प्रौद्योगिकी का जीवन, बदलते हुए सामाजिक संबंधों का जीवन, बदलते हुए परिवारों के स्वरूप का जीवन, ये सब आपको उस क्रम में मिलेंगे। यदि आप इस प्रयोग को करके देखेंगे तो मुझे आप बताइए कि ये प्रयोग आपको कैसा लगा। तो अब हम कहानी के बाद अब हम आगे चलेंगे। अगला आज का विषय है हमारे उपन्यास का सहज कहानी। अमृत राय बहुत अच्छी लिखते रहे, आप उनकी भी कहानी पढ़ेंगे। एक और इसमें नया शब्द आपको मिल जाएगा समानांतर कहानी का। तो समा, ये सब फिर उसके बाद गोविंद मिश्र, कामतानाथ, ये सब जो उसके बाद के कथाकार कहानीकार हैं, ये सब उसी में आते हैं। फिर एक और कहानीकारों ने एक नया शब्द बना दिया सक्रिय कहानी का। राकेश वत्स ने अपने कहानी को सक्रिय कहानी, या फिर रमेश बत्रा हैं, ये सब लोग फिर सक्रिय कहानी के रूप में अपनी कहानियों को उस वर्ग में मानने लगे। तो इसमें क्या, जैसे कुछ सामाजिक विद्वेष है, कोई अपनी कमजोरी है, समाज की कमजोरी है, किसी व्यवस्था की कमजोरी है, कोई अवरोध है, कोई आ, कोई अत्याचार है, उसके खिलाफ एक प्रतिरोध है, उस प्रतिरोध में कहानियां लिखी जाने लगी। नारी पुरुष के प्रतिरोध में कहानी लिखने लगी। मजदूर मालिक की व्यवस्था के प्रतिरोध में कहानी लिखने लगा। तो ये कहानियों को भी फिर जब शब्द मिले तो फिर ये अलग अलग कहानी बनी। फिर कहीं जनवादी कहानी उसको कहा गया, किसी को जनवादी कहानी कहा गया, जैसे कि जिसमें जनसंघर्ष की पक्षधर जो कहानी हो गई उसको उन्होंने जनवादी कहानी कह दिया। तो ये जैसी जैसी भावभूमि, जैसी जैसी पृष्ठभूमि में कहानी लिखी गई, उनको उसी तरह से उस वर्ग में ढालने के लिए हमारे आज के साहित्यकारों की, बल्कि पहले साहित्यकारों की भी ये एक वर्गीकरण की परंपरा रही, जिसके तहत उन्होंने वह काम किया। अब हम आते हैं हमारा आज के विषय का दूसरा खंड, जिसमें कि उपन्यास। सबसे पहले कि मैं ये जानना चाहूंगा कि आप लोगों में से कोई भी मुझे बताए कि क्या कहानी और उपन्यास, इन दोनों में आपको कोई अंतर समझ में आता है, सिवाय इसके कि कहानी छोटी सी उपन्यास मोटा सा? हाँ, कमल पटनायक जी का बहुत अच्छा सवाल है, मैं इसको लूंगा, मैं इसको लूंगा, आप नोट करिएगा अभिषेक जी। तो हिंदी उपन्यास में जो उपन्यास लेखन की परंपरा का उपन्यास में पत्र ज़्यादा होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। उपन्यास में पत्र ज़्यादा होते हैं ऐसा नहीं कहा जा सकता। उपन्यास में पन्ने ज़रूर ज़्यादा होते हैं, पेज ज़्यादा होते हैं। अच्छा, पत्र उड़ीसा में पेज को तो नहीं कहते?
नहीं सर, वो पात्र कह रहे हैं, उपन्यास में पात्र ज्यादा हो।
अच्छा, पात्र ज़्यादा होते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, जो लोग देवनागरी लिपि में सीधे सीधे टंकण नहीं करते हैं वो लोग क्या किया करें कि या तो एक दिन अभिषेक जी एक क्लास रखवाइएगा, मैं सब लोगों को हिंदी देवनागरी में टंकण सिखाऊँगा।
जी सर, वो क्लास में आपसे बात ही करने वाला था। हम लोग की DFHT जो diploma in functional Indian translation, उसमें एक पेपर है सूचना प्रौद्योगिकी का कंप्यूटर के प्रयोग का, तो वो ही क्लास सर एक वर्कशॉप के तौर पर मैं भी करा दूंगा।
हाँ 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 हाँ, वो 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 बहुत जरूरी है, वो बहुत जरूरी है। मैं चाहता हूं कि हमारे जो भी लोग हैं वो अपनी लिपि में और अपनी भाषा में लिखें। अंग्रेजी हमारी मातृभाषा को प्रस्तुत करने का माध्यम क्यों बने? हम अपने घर में घुसें और पड़ोसी की छत पे से घुसें, क्या मतलब है, है ना? तो हम इस पर बाद में चर्चा करेंगे। तो हिंदी उपन्यास का भी जो श्री गणेश हुआ वो हुआ भारतेंदु युग में, और ये उपन्यास विधा भी बड़ी एक समकालीन और बहुत ही महत्वपूर्ण गद्य विधा है। अधिकांश उपन्यास गद्यात्मक ही होते हैं, यद्यपि उनमें काव्य, कविता, पत्र, शेर, शायरी, उद्धरण, बहुत सी चीजें होती हैं। तो उपन्यास के विकास क्रम को भी, जैसा मैंने आपको एक स्लाइड में दिखाया था, उपन्यास के विकास क्रम को भी आप पांच जगह बांट सकते हैं। अगर मैं पीछे से शुरू करूं कि आधुनिक काल जो है इसको हम समकालीन हिंदी उपन्यास कहेंगे। इससे पहले सन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उसको हम स्वातंत्र्योत्तर उपन्यास काल कहेंगे। उससे पहले और प्रेमचंद तक कि प्रेमचंद की मृत्यु तक 1936 तक, उसको हम प्रेमचंदोत्तर काल कहेंगे। और 1900 से 1936 के आसपास के उसको प्रेमचंद युगीन उपन्यास कहेंगे। और उससे पहले को आरंभिक उपन्यास या प्रेमचंद पूर्व उपन्यास। हमने ऐसा क्यों कहा है या साहित्यकारों ने ऐसा, विद्वानों ने विभाजन क्यों किया है? क्योंकि उपन्यास सम्राट की संज्ञा हमने प्रेमचंद को दी है। तो हमने ये माना है कि सबसे पहले उपन्यासों की जो परंपरा विकसित हुई वो प्रेमचंद जी के हिंदी साहित्य में आने के बाद शुरू हुई। तो प्रेमचंद का हिंदी उपन्यास में जो योगदान है वो तो आप जानते हैं कि आरंभिक हिंदी उपन्यास की अगर हम बात करेंगे तो उस प्रेमचंद से पहले भी सन 1877 से 1918 के बीच का जो कालखंड है, प्रेमचंद पूर्व वाला, प्रेमचंद के पूर्व वाला, तो उसमें सन 1877 में श्रद्धाराम फिल्लौरी जी का एक भाग्यवती नाम का एक सामाजिक उपन्यास होता था।
और शायद मुझे ऐसा ध्यान पड़ता है कि ये जो है श्रद्धाराम फुल्लौरी जी, ये कानपुर के रहने वाले थे और ये जो घर घर में जो आरती गाई जाती है ना, ओम जय जगदीश हरे, ये इन्हीं की लिखी हुई है। ऐसा अभी तक कोई वैज्ञानिक साक्ष्य तो नहीं मिला है, लेकिन ऐसा विद्वानों का मानना है। तो सबसे पहला जो एक उपन्यास था सन 1877 में, वो था भाग्यमती नाम का एक सामाजिक उपन्यास था। इस उपन्यास की हमारे आचार्यों ने, विशेष तौर से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बहुत उपन्यास की है। और इसमें क्या था कि जैसे कि इसके नाम से ही लग रहा है कि भाग्यवती नाम की एक स्त्री के उस समय के सामाजिक पारिवारिक परिवेश के ऊपर ये लिखा गया था। और इसके बाद इसी इसी तरह का, लगभग इसी तरह का एक उपन्यास 1918 में फिर प्रेमचंद ने, जिस पर हमने आप लोगों की एक क्लास भी ली थी, सेवा सदन लिखा था। तो ये उपन्यासों का प्रारंभिक काल था, जब भाग्यवती और देवरानी जेठानी और इस तरह के जो उपन्यास लिखे जा रहे थे, जिसमें पाँच तरह से आप उनका वर्गीकरण कर सकते हैं कि वो कैसे लिखे जाते थे उस समय। जैसे भाव प्रधान उपन्यास लिखा जाता था, ऐतिहासिक उपन्यास लिखे जाते थे, जासूसी उपन्यास लिखे जाते थे बाबू देवकी नंदन खत्री वाले, ठीक है ना, अय्यारी तिलिस्मी देवकी नंदन खत्री की जासूसी उपन्यास लिखे जाते थे, सामाजिक उपन्यास लिखे जाते थे। तो ये सामाजिक इनके सबके कुछ ना कुछ आपको भेद मिल जाएँगे। जैसे सामाजिक उपन्यास जब आप चाहेंगे तो सामाजिक उपन्यासों में आपको उस समय का जो समाज था, उसकी जो संरचना थी और उस समय की क्या सामाजिक व्यवस्था थी, थी तो इन सब में, इन सब के ऊपर जो विषय वस्तु रखते हुए उपन्यास लिखे जाते थे, तो वो उन उपन्यासों को सामाजिक उपन्यास कहते थे। तो उस समय के उपन्यासकारों में जैसे श्रद्धाराम, मैंने बताया आपको, श्रद्धाराम फुल्लौरी जी और लाला श्रीनिवास दास, बालकृष्ण भट्ट नवीन, लज्जाराम मेहता, गोपाल दास गहमरी, किशोरीलाल गोस्वामी, तो ये सब लोग उस समय क्या लिख रहे थे? सामाजिक उपन्यास लिख रहे थे। जैसे बालकृष्ण भट्ट जी का एक उपन्यास था नूतन ब्रह्मचारी, तो ये उस समय का बड़ा एक बहुत अच्छा सामाजिक उपन्यास था। या गोपाल राम गहमरी जी का एक उपन्यास, दो दो तीन उपन्यास थे उनके, तो नए बाबू था, डबल बीबी था, डबल बीबी एक बड़ा अच्छा उपन्यास था। तो ये सामाजिक परिवेश को ध्यान में रखते हुए, सामाजिक प्रवृत्तियों को ध्यान में जो उस समय उस समय की प्रचलन में थी, हो सकता है उनमें से अगर आज आप पढ़ें तो आपको उस समय के समाज का आज के समाज में कोई अंग न दिखाई दे, कोई अंश दिखाई न दे, कुछ प्रवृत्तियाँ किसी अलग रूप में आपको ज़रूर मिल सकती हैं। तो उस समय भी प्रेम रोमांस के उपन्यास लिखे जाते थे। ऐसा नहीं है कि उस समय के समाज में प्रेम रोमांस नहीं था, आज ही के समय में। उस समय भी रीतिकालीन नायिका भेद, नायक नायिका का जो भेद होता था, उस समय के भी विलास प्रेम के ऊपर भी काफी उपन्यास लिखे जाते थे। जैसे किशोरीलाल गोस्वामी जी ने सभी तरह के उपन्यासों में उन्होंने बहुत अच्छी छाप रही। उन्हीं ने एक लिखा था, एक बहुत अच्छा उपन्यास था, अंगूठी का नगीना। अंगूठी का नगीना बहुत अच्छा उपन्यास। प्रणयी माधव एक अच्छा उपन्यास उस समय लिखा गया था <clears throat> मोटेश्वर पोथद्वार द्वारा। ये भी एक बहुत अच्छे आ, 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 स्नेह वाला, विलास वाला, प्रेम वाला उपन्यास था। या श्यामा स्वप्न जो है ठाकुर जगमोहन सिंह जी का एक बहुत अच्छा प्रेम प्रधान उपन्यास उस समय लिखे भी जाते थे। ऐसा नहीं है कि प्रेम आज का ही है, प्रेम शाश्वत है, आदिकाल में भी था, आज भी है, भविष्य में भी रहेगा। तो ये उसकी संकल्पना बदल जाती है, शब्द बदल जाते हैं, शिल्प बदल जाता है, उसकी प्रस्तुतिकरण में परिवर्तन आ जाता है, लेकिन विषय सदैव लगभग लगभग वही होते हैं, उनकी प्रस्तुति के तरीके बदल जाते हैं। और ये तरीके बदलना ही साहित्य का एक शिफ्ट होता है, साहित्यकार का एक शिफ्ट। तो इसके बाद तिलिस्मी अय्यारी के जो उपन्यास थे उसमें चंद्रकांता बहुत अच्छा उपन्यास था, जिसको कि बहुत से मतलब अय्यार शब्द, अय्यारी का जो शब्द आया वो वहीं से आया। जासूसी उपन्यास भी बहुत अच्छे लिखे गए थे। जासूसी उपन्यास में आप लोगों ने आ, किसका नाम सुना होगा? इनका नाम सुना है आपने? आ, आर्थर कानन का नाम सुना है किसी ने? Sir Arthur Conan, sir Arthur Conan के 19वीं सदी में बहुत अच्छे उपन्यास जिनके रहे हैं। <clears throat> इसमें जासूसी बहुत आ, रही है और कुछ इस तरह के उपन्यास उनके नाम भी उनके नाम भी बड़े आ, आकर्षित करने वाले होते थे जासूसी उपन्यासों के। जैसे कि जासूसी उपन्यासों के नाम आप देखें तो क्या अद्भुत लाश, गुप्तचर, बेकसूर को फांसी, खूनी कौन, बेगुनाह का खून, जासूस की चोरी, अद्भुत खून, डाके पर डाका, जादूगरनी मनोला, खूनी का भेद, खूनी की खोज, किले में खून, ये सब जिसमें चोरी, डकैती, हत्या, ठगी, ये जो विशेषताएं हैं व्यक्ति की, इनको विषय बना के जब उपन्यास रखे गए तो उनको जासूसी उपन्यास की श्रेणी दी गई। इसी तरह से ऐतिहासिक उपन्यास लिखे गए। ऐतिहासिक उपन्यासों में यानी कि जिसमें कोई पात्र जो हमने इतिहास से लिया, तो किशोरीलाल गोस्वामी जी उस युग के एक ऐसे उपन्यासकार हुए हैं जिन्होंने लगभग लगभग इन सारी जो प्रकृति या जो प्रवृत्ति के उपन्यास हैं, सब में उन्होंने कुछ ना कुछ ज़रूर लिखा है। तो किशोरीलाल गोस्वामी जी का ऐतिहासिक उपन्यासों में जो रुचि थी, उन्होंने उस समय पे एक उपन्यास लिखा था, तारावा छात्रकुल कमलिनी। तो ये उपन्यास ऐतिहासिक उपन्यास था। कनक कुसुमवा मस्तानी, सुल्ताना रजिया बेगम या रंगमहल में हलाहल, ये जो उपन्यास थे, लखनऊ की कब्रिया, शाही मजार शाही महल सरा, <coughs> ये सब ऐतिहासिक उपन्यास थे। तो इन उपन्यासों में क्या होता है कि इन उपन्यासों में जो पात्र होते हैं वो हमारे पीछे के इतिहास से आ रहे होते हैं। तो उस समय के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्यों को, कुछ ऐतिहासिक भूलों को, कुछ ऐतिहासिक विचित्र विद्रूपताओं को या कुछ उस समय के विमर्शों को, उस समय की ऐतिहासिक परिस्थितियों को, उस समय की ऐतिहासिक विशेषताओं को जब इतिहासकार लाता है सामने, जैसे आज आपने पिछले दिनों रामायण महाभारत देखी, तो अगर आज आप महाभारत या रामायण या उस समय के जो हमारे पुराने पात्र हैं या हमारे जो पौराणिक पात्र हैं, आपके देवदत्त पटनायक जी की आपने पुस्तकें देखी होंगी, देवदत्त पटनायक हमारे पुराने पात्रों के ऊपर लिख रहे हैं या मनीष त्रिपाठी पुराने पात्रों के ऊपर लिखते हैं, तो ये हमारे ऐतिहासिक पौराणिक उपन्यासों की श्रेणी में आ सकते हैं। इसके बाद बहुत सारे भाव प्रधान उपन्यास लिखे गए, श्यामा स्वप्न, ब्रजनंदन सहाय का सौंदर्य उपासक, राधाकांत। तो ये जो जगमोहन सिंह जी का श्यामा स्वप्न उस समय का बहुत प्रचलित उपन्यास है, बहुत प्रचलित श्याम मोहन जी का, जग, जगमोहन जी का श्यामा श्यामा स्वप्न। तो ये उपन्यास यद्यपि आप आज सभी उपन्यासों को नहीं पा सकते हैं, लेकिन कालखंड की अध्ययन की दृष्टि से आप एक एक कालखंड में क्या क्या रचा गया, क्या क्या लिखा गया, ये आपको थोड़ा बहुत आपके प्रश्नों में आएगा, आपके परीक्षाओं में। तो आप उस समय की प्रमुख कृतियों और उनके प्रमुख कृतिकारों का जरूर एक नोट्स बनाएँ, अध्ययन करें। आपकी जो सामग्री है वो बहुत अच्छी सामग्री है, उससे ज्यादा समेकित, उससे ज्यादा एकीकृत सामग्री जल्दी से आपको कहीं नहीं मिलेगी, लेकिन उसको आपको अध्ययन बहुत अच्छा करना होगा। आप इसमें से कुछ नहीं फिर छोड़ सकते, ये आपको पूरा पढ़ना होगा। तो आप इसको पूरा अच्छी तरह ध्यान से पढ़िएगा। तो इसके बाद प्रेमचंद के युग में जो हिंदी उपन्यास हुए, तो प्रेमचंद के उपन्यासों की शुरुआत हुई सेवा सदन से। उसके बाद तो उन्होंने बहुत से उपन्यास, उसमें उन्होंने सारी चीजें ली, कुरीतियां, अंधविश्वास, स्त्री की दुर्दशा, मत मतांतर, धार्मिक आडंबर और जो कुछ भी बहुत बौद्धिक विद्रोह था, या जो हमारी धर्म और संस्कृति और आचार व्यवहार में जो अपसंस्कृतिकरण हो रहा था, जो पतन हो रहा था, वो दौर वहां शुरू हुआ। तो प्रेमचंद ने अपने उपन्यासों में इन बहुत सी चीज़ों का समावेश किया, खास तौर से अपने सामाजिक उपन्यासों में आपने इन सभी चीज़ों को विषय वस्तु के केंद्र में रखते हुए बहुत अच्छी रचना की और इस भाषा में रचना की कि प्रेमचंद का कोई भी उपन्यास आज सौ वर्ष बाद भी, अस्सी वर्ष बाद भी आपको पुराना नहीं लगता। आपको लगता है, अरे ये तो मेरे पड़ोस की ही बात है, अरे ये तो मेरे गाँव की ही बात है, अरे ये तो मेरे ही शहर की बात है। प्रेमचंद के उपन्यासों में एक मुक्ति की कामना भी है। मुक्ति की कामना के भाव का भी बहुत अधिक चित्रण हुआ है, चाहे वो नारी की मुक्ति हो, धार्मिक जकड़नों की मुक्ति हो, आडंबरों की मुक्ति हो, पारिवारिक बंधनों की मुक्ति हो, स्त्री की पुरुष में स्त्री की पुरुष से मुक्ति हो, शिक्षा न पाने की पीड़ा से मुक्ति हो, अशिक्षित रह जाने की पीड़ा से मुक्ति हो, तो विधवा विवाह की समस्या हो, तो उस समय के उपन्यासकारों ने बहुत सी सामाजिक समस्याओं को लेके बहुत अच्छी अच्छी रचनाएँ की, बहुत अच्छी रचनाएँ की। तो प्रेमचंद के दौर में ही प्रेमचंद से प्रभावित होके उस दौर में भी बहुत लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी रचनाएँ लिखी, जैसे कि आ, उस समय बहुत अच्छा लिखते थे भगवती प्रसाद वाजपेयी जी, शिवपूजन सहाय जी, विश्वम्भरनाथ शर्मा जी, इन लोगों के उपन्यास, चंडी प्रसाद हृदय जी, राधा राजा राधिका रमन सिंह, ये उपन्यास का प्रेमचंद के समकालीन उपन्यासकार हैं, जिनके ऊपर प्रेमचंद की रचनाओं का, प्रेमचंद के उपन्यास का बहुत अधिक प्रभाव है। तो इन सब में क्या है, इन सब उपन्यासों में आपको शोषण के खिलाफ विद्रोह मिलेगा, अन्याय के खिलाफ विद्रोह मिलेगा, सच्चरित्रता मिले, मतलब कुछ आदर्श की स्थापना भी इनका उद्देश्य था। सच्चरित्रता मिलेगी, सद सद प्रवृत्तियों को पैदा करने का एक भाव मिलेगा। सुधारवादी आंदोलन से लोग प्रेरित थे उस समय, तो सुधारवादी प्रवृत्तियाँ उसमें बहुत मिलेंगी। गांधी जी का भी प्रभाव था, तो गांधीवादी दर्शन का भी आपको इन, इस दौर के उपन्यासों में बहुत अच्छा वो मिलेगा। और एक चीज बहुत महत्वपूर्ण मैं आपको बताऊँ कि ये वो दौर था जब मध्यम वर्ग एक विशाल आकार का था, निम्न वर्ग बहुत बड़ा नहीं था, उच्च वर्ग बहुत बड़ा नहीं था, मध्यम वर्ग एक विशाल आकार का था। यद्यपि कुछ विद्वान मेरी इस बात से सहमत न हो कि मध्यम वर्ग विशाल आकार का था, निम्न वर्ग ज़्यादा नहीं था। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर वो निम्न वर्ग भी था ना, तो वो निम्न वर्ग भी मध्यम वर्ग का ही अंग था, वो बाहर से कहीं नहीं था, क्योंकि वही एक गाँव था, उसी गाँव में सब लोग थे, उसी गाँव में जमींदार भी था, उसी गाँव में तालाब, वो तालाब सबका था, उसी गाँव की वो कच्ची सड़क सबकी थी, उसी गाँव की वो आबो हवा सबकी थी, वो परेशानियाँ सबकी थी, वो पेड़ की छांव सबकी थी। तो मेरा कहना यह था कि वो जो परिवेश था, वह वर्ग अंतर, जो आज बहुत बड़ा अंतर इस प्रौद्योगिकी के युग में आपको देखने को मिलेगा, ये उस दौर में अधिक नहीं था। इसलिए उस दौर की रचनाएँ अधिकांश आपको उस समय की जो समस्याएँ थी, उसमें आप सभी पात्रों को पाएँगे। मध्यम वर्ग का पात्र भी होगा, निम्न वर्ग का पात्र भी होगा, उच्च वर्ग का पात्र भी होगा, तो ये भी सभी पात्र आपको उसमें मिलेंगे। अच्छा, इसी दौर में देखिए निराला ने अप्सरा लिखा, प्रभावती लिखा, निरुपमा लिखा, चोटी की पकड़ लिखा, बिल्लेसुर बकरिहा लिखा, कुल्ली भाट लिखा। ये सब क्या, ये यथार्थवादी दृष्टिकोण था। तो एक परंपरा चल रही थी कि समाज की बुराइयों को भी उकेरा जाना है और जो यथार्थ है, यथार्थ बहुत बुरा नहीं था, यथार्थ डरावना अवश्य था, विभेदकारी अवश्य था, लेकिन वो उस समय की जीवन पद्धति थी, वो उसमें कष्ट में नहीं माना जाता था। आज जैसे आपको छोटी सी परेशानी एक बहुत बड़ा कष्ट लगती है, उस समय के दौर में वह एक यथार्थ था, वह कष्ट नहीं था, वो यथार्थ था। तो वह जो जिया हुआ यथार्थ था, भोगा हुआ दुख था, अज्ञेय ने लिखा है भोगा हुआ दुख, भोगा हुआ यथार्थ, तो वो जब रचना में जाता है तो एक बड़ी ही मन को छूने वाली रचनाएँ बनती हैं। जब लेखक या कथाकार या उपन्यासकार या कहानीकार जब उन परिस्थितियों को जूझता हुआ, जीता हुआ आता है, तब कथाएँ बनती। तो कुल्ली भाट कभी पढ़िएगा, कुल्ली भाट में बहुत अच्छा जो पिछले दिनों बहुत उभरते हुए विषय थे, वो उस समय भी थे। तो कुल्ली भाट में जो कुल्ली भाट नाम का पात्र है, निराला जी ने उसके साथ अपने संबंधों की चर्चा की है, वो कैसे कैसे उस समय भी संबंध व्यक्ति कैसे निभाता था और कितनी शिद्दत से और कितनी साफ गोई से फिर उन संबंधों को एक सीमा रेखा से, सीमा रेखा में रखता था, एक मर्यादा में रखता था। ये सब चीजें आपको कुल्ली भाट और बिल्लेसुर बकरिया अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगी। अच्छा, उसी समय फिर भगवती चरण वर्मा हैं, जैनेन्द्र हैं, चतुरसेन शास्त्री हैं, वृंदावन लाल वर्मा हैं, लालचंद्र जोशी जी हैं, उपेंद्रनाथ अश्क हैं, ये सब इन लोगों ने उन्होंने लिखना शुरू किया। अब हम आते हैं प्रेमचंद के बाद। प्रेमचंद के बाद में जो उपन्यास हुए उनको दो तरह से हम ऐसे रख सकते हैं कि एक वर्ग में तो रखिए उन लोगों को जो प्रेमचंद का निधन जब हो गया सन 1936 से लेके 1947 तक ये उपन्यास लिखे गए, और दूसरे वर्ग में रख सकते हैं कि स्वतंत्र उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से जो आगे के उपन्यास लिखे गए। तो क्योंकि ये चीजें हम इसलिए लेते हैं कि प्रेमचंद ने हिंदी साहित्य के और भारतेंदु ने हिंदी साहित्य के हर वर्ग को, हर कहानीकार को, हर लेखक को, हर कथाकार को गहरे प्रभावित किया है। गहरे, चाहे अनचाहे, प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष, इन लोगों के ऊपर, हर कहानीकार के ऊपर, हर कथाकार के ऊपर इन दो व्यक्तित्वों की कोई ना कोई हल्की या भारी, गहरी या मामूली सी छाप ज़रूर है। तो उसके बाद में जितने उपन्यास लिखे गए, वो बहुत से आप उन लोगों को, आपने कुछ उनमें से पढ़े भी होंगे, कुछ लोगों को आप जानते भी होंगे। अच्छे उसी दौर में ये जो कालखंड है प्रेमचंद के आसपास का, प्रेमचंद के बाद वाला, ये बहुत अच्छे उपन्यासों का कालखंड है। हालाँकि अब यहाँ जो हम चर्चा कर रहे थे अभिषेक जी की, यहाँ से एक बहुत, एक तीव्र मोड़ भी हमारा साहित्य लेता है। तीव्र मोड़, जैसे कहीं कहीं आपने देखा होगा ना, सड़कों पे लिखा होता है सावधानी हटी दुर्घटना घटी, आगे तीव्र मोड़ है सावधानी बरतें। तो यहाँ वह दौर आ गया जहाँ से हमारे साहित्य ने, साहित्यकार ने, भाषा ने, शैली ने, हर चीज ने, हर कथा विधान ने, शिल्प ने, व्याकरण ने, वाक्य विन्यास ने एक बहुत तीव्र मोड़ लिया, बहुत तीव्र। यानी कि इस जगह आकर अगर आप बैठ के देखना चाहें तो दोनों ओर आपको दो अलग तरह की चीजें दिखेंगी, दुनिया अलग दिखेगी आपको, प्रेमचंद से पहले वाले युग के उपन्यास की कहानी की और प्रेमचंद के खासतौर से स्वतंत्रता के बाद वाले उपन्यास की कहानी की, दोनों में जमीन आसमान का अंतर आपको लगेगा। आपको लगेगा कि मैं बीच में बैठा हूं, ये दुनिया कुछ और कहती है, ये दुनिया कुछ और कहती है। जैसे भगवती चरण वर्मा की चित्रलेखा की चर्चा करें, किसी ने पढ़ा है भगवती वर्मा का चित्रलेखा या तीन वर्ष? हाँ, कमल पटनायक जी ने पढ़ा है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, ठीक है। या जैसे निराला का अप्सरा है, अलका है, प्रभावती है, तो इनकी, इनकी चर्चा जब आप करेंगे और इस, इसके पढ़ने के साथ, इसके पढ़ने के साथ यदि आप उस दौर के भारतेंदु के किसी उपन्यास को पढ़ें तो बहुत बड़ा अंतर आपको मिलेगा। तो इसमें क्या होता था कि इस दौर तक आते आते एक और सिद्धांत बन गया था जिसमें आत्मपीड़न था। हमने जो भोगा है, हम अपने आप को पीड़ित रखने के सुख का भी इस दौर में आपको भाव मिलेगा।
जैसे सियाराम शरण के गुप्त का जो उपन्यास है, गोद है, अंतिम इच्छा है, नारी है, प्रताप नारायण श्रीवास्तव का विजय है, विकास है, तो ये सारे उपन्यास, इनमें एक भाव है। फिर इसके बाद एक और क्या परिवर्तन आया कि प्रेमचंद के बाद वाले कालखंड में फिर उपन्यासकार ने बहुत छूट लेना शुरू कर दिया। वो जो सीमाएँ थीं, वो सीमाएँ फिर छोटी हो गई। उपन्यासकार की जो प्रवृत्ति प्रवृत्ति थी, वो अगर मैं थोड़ा सा साहित्यिक शब्द लेकिन कठोर शब्द प्रयोग करूँ तो स्वच्छंदता बढ़ गई। इस दौर के उपन्यास में स्वच्छंदतावाद एकदम प्रवेश कर गया। और इससे क्या हुआ कि हालाँकि ये ऐसी प्रवृत्ति है जो कभी मर तो नहीं सकती, ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली बार हुआ कि उपन्यासकार स्वच्छंदवादी हुआ है, नहीं, ऐसा नहीं है। इससे पहले भी <clears throat> बहुत से लेखकों ने इसी तरह का लिखा है, यशपाल ने लिखा है, मन्मथनाथ गुप्त ने लिखा है, राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है, ऐसा नहीं है। लेकिन आ, मेरा कहना यह है कि प्रवृत्ति का होना एक बात है और उस प्रवृत्ति का प्रमुख होना दूसरी बात, दो बात। जैसे हम सब आ, भोजन करते हैं, ये एक बात है, लेकिन कोई आदमी सुबह से शाम तक भोजन के बारे में ही सोचता रहे और भोजन ही करता रहे या उसकी प्रवृत्ति भोजन में ही लगी रहे, तो ये दो चीजें हो। तो स्वच्छंदता के लिए विद्वानों का यही कहना है कि यद्यपि ऐसा नहीं है कि ये प्रवृत्ति पहली बार हुई है, ऐसा हमेशा रहा है, लेकिन उसकी प्रमुखता न हो, इसके ऊपर उपन्यासकार का ध्यान रहना चाहिए। तो प्रेमचंद के युग में जो प्रकृति का भी उपन्यास बहुत लिखा गया, प्रकृति का उपन्यास, प्रकृति व्यक्ति की भी और जिसको हम नेचर कहते हैं उसकी भी, ये एक तरह का विशिष्ट जीवन दर्शन हुआ। इसमें क्या हुआ कि जीवन जैसा है, उपन्यासकार के सामने बड़ी चुनौती रही इस मामले में, उस दौर में, कि जीवन जैसा है उसको हूबहू लिखना, उसको हूबहू लिखना बहुत मुश्किल होता है। जैसे मैत्री पुष्पा ने अपनी अल्मा कबूतरी में या गुड़िया भीतर गुड़िया में इन चीजों को बड़ी शिद्दत से उठाया कि जैसा जीवन उन्होंने जिया है, अगर वो ऐसा लिखने लगेंगी या लिख देंगी तो अनर्थ हो जाएगा, साहित्य का अनर्थ हो जाएगा, भाषा का अनर्थ हो जाएगा। लेकिन इसका, इसके विपरीत कृष्णा सोबती ने एक साक्षात्कार में यह भी कहा कि अगर जीवन में गाली है तो साहित्य में गाली क्यों नहीं होगी? क्यों नहीं होनी चाहिए? अगर जीवन में गाली है तो साहित्य में गाली क्यों नहीं होनी चाहिए? तो ये मैं मैं उसकी हम वकालत नहीं कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है, मैं उसकी वकालत नहीं कर रहा हूँ कि ये चीज़ें, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि जो जो शिफ्ट होता है, जो चेंज, जो एक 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 ग्राफ बनता है और उस ग्राफ में जहाँ एकदम एक एक ऐसा बिंदु आता है जहाँ आदमी समझता है कि ये कुछ परिवर्तन हुआ। जैसे एक परिवर्तन होता है जो नज़र नहीं आता है, लेकिन एक परिवर्तन होता है जो नज़र आ जाता है। अब मृदुला गर्ग जी हैं, आ, उस दिन आ, हम लोग यहाँ एक किसी समय बैठ के हम लोग बात कर रहे थे, तो ऐसे ही कोई बात में उन्होंने बड़े मज़ाक में बोला कि राजीव जी एक बात बताऊँ कि क्या, कि शायद विद्यानिवास मिश्र जी और ये सब लोग कहीं किसी सम्मेलन में कहीं थे, किसी साहित्यिक आयोजन में, तो विद्यानिवास मिश्र जी बड़े ही शुद्ध साहित्यिक और बड़े ही पारंपरिक ब्राह्मण और बड़े ही शालीन, बड़े ही पवित्र भाव वाले व्यक्ति थे। तो मृदुला गर्ग जी ने उनसे बोला थोड़ा सा परिहास करते हुए कि मिश्र जी, अच्छी रचनाएँ दूध पी के नहीं लिखी जाती। तो उनका आशय ये था कि जो प्रवृत्तियाँ साहित्यकार में, साहित्य समाज में जो खाने पीने की प्रवृत्तियाँ बढ़ती गईं, तो उससे वो ये कहना चाहते हैं ये आज के लोग कि हमारे अंदर यदि कोई व्यक्तिवादी बुराई है, यदि कोई व्यक्तिवादी कमी है, तो वो हमारी रचना धर्मिता को और पुष्पित, पल्लवित, प्रगल्भित करती है, समृद्ध करती है, संवर्धित करती है। ऐसा इन लोगों को आ, मैं तो ये कहूँगा कि भ्रम हो जाता है। जबकि मैं समझता हूँ कि आ, शायद आप सब लोग भी इस बात से सहमत होंगे कि तुलसीदास जी ने जो लिखा है वो शायद कोई बिना नशे के ही लिखा होगा। सूरदास जी ने लिखा है वो अपने जीवन की सच्चरित्रता से ही लिखा होगा। कबीर ने जो लिखा है वो निश्चित रूप से ही बड़े शुद्ध आत्मजीवन जीते हुए लिखा होगा। तो मैं इस प्रवृत्ति, इस बात को यहीं छोड़ देता हूँ। फिर नाम बड़े अजीब होने लगे। ऋषभ चरण जैन ने अपने उपन्यासों का नाम लिखा, एक उपन्यास का नाम रख दिया उन्होंने वैश्या पुत्र, है ना, बुरके वाली, चांदनी रात, दिल्ली का व्यभिचार, हर हाइनेस, दुराचार के अड्डे, मैं खाना, फिर इस तरह के नाम रखे जाने लगे। तो इस प्रवृत्ति का एक अलग अध्ययन हम करेंगे कि ऐसा क्यों, ये मुझे लगता है कि अभी हमारे इस विषय से बाहर, इस विषय से बाहर हो जाएगा अगर हम उस मनोवृत्ति की। फिर मैंने कहा ना कि जो मनोवैज्ञानिक विश्लेषण के रूप में जो सबसे पहली कहानी पंच परमेश्वर लिखी गई थी, जिसमें व्यक्ति का मनोविज्ञान पहचाना गया था, उसी परंपरा में आगे आते हुए फिर साहित्यकार को जब बाज़ार का, व्यापार का, अपने रोजी रोटी का या अपने वैभव विलासिता का जब चस्का लगने लगा और लेखन व्यापार का जब से अंग बना, बाज़ार के दबावों में जब से लेखक आया और लेखन का ले, लेखन आया, तब से फिर वो प्रवृत्ति अलग बन गई जिसकी कि मैं अभी चर्चा कर रहा था कि वो प्रवृत्ति बन गई। तो आ, मैं समझता हूँ कि बारह पैंतालीस हो गए हैं और प्रेमचंद के उपन्यासों पर तो चर्चा करने की हम अगर बात करेंगे तो फिर बात ही अलग है। ऐतिहासिक उपन्यास, पौराणिक उपन्यास, संस्कृति के उपन्यास, फिर स्वतंत्रता के बाद जो हिंदी के उपन्यास लिखे गए उसमें आप सब लोग जानते ही हैं, कुछ लोगों को आपने पढ़ा भी होगा। उदय शंकर भट्ट हैं, प्रभाकर माचवे हैं, भैरव प्रसाद गुप्त हैं, दुष्यंत हैं, भीष्म साहनी हैं, नरेश कुमार हैं, मोहन राकेश हैं, कमलेश्वर हैं, राजेंद्र यादव हैं, मार्कंडेय हैं, निर्मल वर्मा हैं और बहुत ठाकुर प्रसाद सिंह हैं। ये सब इस पीढ़ी के रचनाकार हैं जो कि स्वतंत्रता के प्राप्त स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के रचनाकार हैं। इनमें से इनकी रचनात्मकता निर्विवाद है, असंदिग्ध रूप से इस पीढ़ी की रचनात्मकता उच्च स्तर की रही है, इसमें कहीं कोई दुरा। फिर देश विभाजन का जो दौर था, उस देश विभाजन की पृष्ठभूमि में बहुत से उपन्यास लिखे गए, बहुत से उपन्यास। भीष्म साहनी का तमस था, कमलेश्वर का लौटे हुए मुसाफिर था, बल्कि कमलेश्वर ने तो अपनी मृत्यु से पूर्व एक और नया उपन्यास लिखा था, हालाँकि वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा नहीं लगा था, एक और पाकिस्तान, कितने पाकिस्तान, कितने पाकिस्तान। तो पृष्ठभूमि भी कभी-कभी उपन्यासकार को मसाला दे देती है, वस्तु दे देती है, विषय वस्तु दे देती है कि क्या लिखो, ठीक है ना। चतुर्थेन शास्त्री ने धर्मपुत्र लिखा, विष्णु प्रभाकर ने निशिकांत लिखा, मन्मथनाथ गुप्त ने गृहयुद्ध लिखा या तूफान के बादल लिखा, राही मासूम रज़ा ने आधा गाँव लिखा, बलवंत सिंह ने काले कोस लिखा। तो ये सब क्या था, ये उस दौर के वो उपन्यास थे जिनकी पृष्ठभूमि में या कृष्ण बलदेव कृष्ण बलदेव वैद का गुजरा हुआ जमाना था। तो क्योंकि वो 1947 में देश का विभाजन हुआ था और लोगों की मनोवृत्ति, मानव मानसिकता, आप ऐसे समझिए कि आ, आज हम यहाँ बैठे हैं और कल को आके हमारे बीच से कोई एक लाइन खींच दे, एक रेखा खींच दे और कहे कि आज से ये हिंदुस्तान और ये पाकिस्तान, तो लोग इस तरह से बट गए थे, लोग इस तरह से बट गए थे। तो उस स्थिति में जो मन मानसिकता, उस समय के दंगे, उस समय की पीड़ाएँ, उस समय का जो भी गलत हुआ, और उसी समय बहुत अच्छी सामाजिक शक्तियाँ भी सामने आई, लोग एक दूसरे की मदद के लिए जान देते थे। हिंदू के घर में मुसलमान छिपाए तो हिंदू बाहर तलवार लेके खड़ा हो गया कि आओ पहले मेरी हत्या करो। मुसलमानों ने हिंदू बेटियों की रक्षा की। कुछ इस तरह के अच्छे दृश्य भी उस दौर में रहे। तो ये सब हालाँकि बुरा ज्यादा रहा, तो ये जो बुरा स्मृतियों में गया, आँखों के सामने से गुजरा, टोबा टेक सिंह की कहानी, है ना? तो ये सब चीजें उस दौर की लेखन की भूमि बन गए और फिर वैसे उपन्यास लिखे जाने लगे। रांगेय राघव ने फिर बाद में बहुत लिखा, अज्ञेय ने बहुत लिखा। तो ये सब जो चीजें हैं फिर आगे आने वाले युग में समस्याएं बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी, प्रौद्योगिकी आ गई, संबंध उथले होने लगे, व्यक्ति टूटने लगा, अवसाद नाम की एक बीमारी हमारे घर में आ गई। पहले हमारे यहाँ कोई अवसाद नहीं जानता था, सब हंसते खेलते खाते कूदते रहते थे, है ना। बड़ा ही मजा है फुलस्फी का अपना, मुफलिसी का अपना, न पाने की चिंता न खोने का डर है, टूटी है कश्ती ये कैसा सफर है। तो ये उस दौर की कहानी नहीं है, ये बात की कहानी है। तो फिर जब ये दौर आया तो फिर इस दौर में इस दौर के उपन्यास लिखे जाने लगे, है ना। तो मैं इसीलिए कहता हूँ कि ज़्यादा सफलताओं या ज़्यादा बहुत अच्छी, सब कुछ बहुत अच्छा होगा, सब कुछ बहुत अच्छा ही करेंगे और जैसे ही कुछ गलत होगा हम फिर जी नहीं पाएंगे, ऐसा नहीं है। आप अपनी परेशानियों को भी जीना सीखिए, आप अपनी असफलताओं को भी जीना सीखिए, ठीक है ना। हर एक के अंदर कमियां होती हैं। मैं सुशांत राजपूत की हत्या, आत्महत्या से बहुत हर पूरा देशवासी परेशान है, चार दिन से सोचते हैं कि इतनी बड़ी संपत्ति का स्वामी भी कैसे इतना निराश हो गया, कैसे इतना अवसाद में चला गया। क्यों? क्योंकि जो हमारा जो साहित्य है, हमारा ये साहित्य हमको ये शक्ति देता है कि हम खड़े हो सकें, गिर के भी खड़े हो सकें। हर की हर एक की कमियां हैं, अपने दोस्तों से बांटिए। किताबों के साथ एक सबसे आनंद चीज क्या होती है कि किताब हम पहले मिल बांट के पढ़ते थे, एक ने खरीदी, पचास ने पढ़ी, लाइब्रेरी से ली, दस बीस ने पढ़ी, है ना। तो साहित्य की ये भी एक अच्छी अनुभूति है, अच्छा अनुभव है, एक ये इसका लाभ है। ये आप करिए, हर एक की कमी को स्वीकार करिए, अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को, अपनी सहेली को मिलिए, बैठिए, उनसे बात करिए, उनसे पूछिए कोई परेशानी तो नहीं, उनके सुख दुख को बांटिए, अपना सुख दुख उनसे कहिए। इस चिंता को भूल जाइए कि वो क्या कहेगा या क्या कहेगी। आपके मन की पीड़ा है तो आप उससे कहिए, उसके मन की पीड़ा है तो उसको सुनिए, उसमें कमी है रहने दीजिए, कमी सब में है, वो जैसा है उसको वैसा कबूल करिए। दीक्षित धनकौरी की एक गजल है, उसकी दो शेर हैं कि या तो कबूल कर मुझे मेरी कमजोरियों के साथ, या छोड़ दे मुझे मेरी तन्हाइयों के साथ। मुमकिन नहीं है हो आप कामयाब ही, जीना भी सीख लीजिए नाकामियों के साथ। आपको नाकामियों के साथ भी जीने की जो शक्ति मिलती है वो आपको साहित्य देता है। तो मैं इन शब्दों के साथ आज की इस कक्षा को विराम देता हूं, क्योंकि उपन्यास भी फिर बहुत बड़ा विषय है जिसमें आपको किसी भी उपन्यासकार को आप पढ़ेंगे, खासतौर से नई जो नई दृष्टि के उपन्यासकार हैं, मोहन राकेश हैं, अंधेरे बंद कमरे हैं, ना आने वाला कल है, निर्मल वर्मा हैं, वे दिन हैं, राजकमल चौधरी का मरी हुई मछली है, शहर था या शहर नहीं था, इनके दोनों उपन्यास हैं। तो ये जो, या फिर मन्नू भंडारी का आपका बंटी, बड़ी अद्भुत रचना है भाई आपका बंटी, किसी ने पढ़ी है आपका बंटी? बड़ी अद्भुत रचना है। मैं बताऊं अभिषेक जी, ये रच अभी आपका बंटी मैंने आ, <laughs> आपका बंटी मैंने शायद चौथी या पांचवी क्लास में जब था तब पढ़ी थी, अपने बड़े भाई की अलमारी में से चुरा के। वो जब बीए में पढ़ते थे तो मैंने तब उनकी अलमारी में से छुपा चुरा के पढ़ी थी। रात को छुप छुप के पढ़ता था जब सब सो जाते थे या जब घर में कोई नहीं होता था, अंधे चुपचाप बैठ के। तो बड़ी अद्भुत रचना है, आप लोग जरूर पढ़िएगा। तो ये फिर एक अलग तरह का आ, ममता कालिया का बेघर है। तो ये फिर उपन्यासों की एक बहुत लंबी चौड़ी दुनिया है। तो मैं समझता हूं कि इन इस दुनिया से आप तभी परिचित हो पाएंगे जब आप इसको खुद पढ़ेंगे। तो मैं इन शब्दों के साथ आ, अभिषेक जी को, उड़ीसा विश्वविद्यालय की टीम को, आप सभी विद्यार्थियों को हार्दिक धन्यवाद देता हूं कि आज आपने मुझे ध्यान से सुना, मेरी बातों को आपने सुना। मैं आपका आभारी हूं कि आपने मुझे अवसर दिया कि मैं अपनी कुछ बात कह पाऊं, क्योंकि विषय इतना बड़ा है, विषय इतना बड़ा है कि ये घंटे डेढ़ घंटे की कक्षा में समाया नहीं जा सकता। लेकिन मैंने फिर भी प्रयास किया कि मैं बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीजों को आप तक पहुंचा सकूं। बाकी आपकी जो पाठ्यक्रम सामग्री है वो बहुत अच्छी सामग्री है, आप उसको पढ़िए, आपको निश्चित ही उसका लाभ मिलेगा। परीक्षाओं में आपके अच्छे अंक आए, ऐसी मेरी शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका भी। और <clears throat> स्वयं में निश्चित जैसा आपने कहा ये विषय तो बहुत बड़ा है, इसलिए प्रश्न भी <clears throat> बहुत सारे, क्षमा कीजिए, बहुत सारे निकल के आए हैं। मैं लगातार पहले प्रश्न रखता हूँ, उसके उपरांत बातचीत करेंगे। आ, कमल पटनायक जी ने सर एक पहला प्रश्न पूछा है कि हिंदी कहानी साहित्य की विकास यात्रा में <clears throat> अनुदित कहानी की भूमिका किस प्रकार रही है?
हम्म। हाँ, ये कमल जी ने सवाल पूछा था बीच में। कमल जी, आपका सवाल बहुत अच्छा सवाल है और मैं ये बताऊं आपको कि अनूदित कहानियों की भूमिका बहुत प्रबल भूमिका रही है।
बहुत प्रबल भूमिका रही है। देखिए, अनुवाद अगर न होता तो हम क्या करते, हम एक ही भाषा को जिसको कि हम जानते हैं उसी के कहानीकारों को पढ़ते या उपन्यासकारों को पढ़ते। जैसे आप उड़िया में हैं मान लिया, अब उड़िया के प्रतिभा राय जी की किताबों का यदि हिंदी अनुवाद न हुआ होता तो क्या वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की साहित्यकार बन सकती थी? नहीं, वो ज्यादा से ज्यादा उड़ीसा साहित्य अकादमी की अध्यक्ष बन जाती। लेकिन द्रौपदी और उनकी अन्य किताबों का जब वो हमारे मिश्रा जी ने अनुवाद किया तो मिश्रा जी से हमारी जब कभी बात होती थी तो मिश्रा जी को स्वयं वो कहते थे, भाई मुझे जीवन का आनंद ये मिला है कि मैंने प्रतिभा राय जी की किताबों का अनुवाद किया है। मिश्रा जी जैसा व्यक्ति मिलना भी बड़ा मुश्किल है कि इतना बड़े से बड़े पदों पर रहने के बाद भी वे आज अपने गांव में हैं। पता है आप लोगों को? बड़ौदा विश्वविद्यालय के कुलपति कुल सचिव जैसे पद पर रहने के बाद भी वो उड़िया भाषी सहज सन्यासी व्यक्ति अपने गांव में है। तो अनुवाद की बात मैं उसमें कह रहा था। आप जैसे शरद चंद्र जी के उपन्यासों का अनुवाद नहीं हुआ होता तो आप नहीं पढ़ पाते, है ना? या चौरंगी नाम के उपन्यास का यदि हिंदी अनुवाद राजकमल चौधरी ने नहीं किया होता तो कोई नहीं पढ़ पाता, कोई नहीं जान पाता। रविंद्रनाथ टैगोर पूरे विश्व के रविंद्र गुरु हो गए किस वजह से? उपन्यास से। तो अनूदित कहानियां और उपन्यास भाषाई संप्रेषण, सांस्कृतिक विस्तार और बृहद संसार तक पहुंचने में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और अनुवाद, इसीलिए अनुवादक की भूमिका इतनी महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि अनुवादक को दो भाषाओं का ज्ञाता होना चाहिए, तीन का हो, चार का हो, लेकिन जिस भाषा से, जिसको कि हम स्रोत भाषा कहते हैं, और जिस भाषा में अनुवाद किया जाना है जिसको कि हम लक्ष्य भाषा कहते हैं, तो स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा, उन दोनों भाषाओं का जानकार व्यक्ति जब अनुवाद करता है किसी चीज का, तब वो एक अच्छा अनुवाद होता है। अब जैसे मान लीजिए कि मैं एक कहानी लिखूं और मैं कहानी उड़िया में लिखता हूं और मैं उस उड़िया में ये लिखूं कि वह अपनी मित्र के साथ रुंधे हुए गले से भगवान जगन्नाथ के मंदिर में पूजा करने गया और लौटते हुए वह और उसकी मित्र दोनों बहुत प्रसन्न थे। मान लीजिए ये उड़िया का वाक्य है। अब मैं इस वाक्य को अगर मुझे पंजाबी में अनुवाद करना है तो मैं अगर इसका पंजाबी में अनुवाद करूँगा तो शायद पंजाबी वाले मानस को समझ में नहीं आएगी कि जगन्नाथ मंदिर, वैसे आज तो सबको समझ में आएगी, लेकिन अगर पंजाबी अनुवादक ये छूट ले ले कि वो अपने, वो अपनी मित्र संग गुरुद्वारा दी मत्था टेकण गया, तो पंजाबी के पाठक को वो बात तुरंत समझ में आ गई। यानी कि उड़िया जो जगन्नाथ मंदिर में करने गया था, वही सेवा वही पूजा पंजाबी गुरुद्वारे में करने गया, गुरुद्वारा अमृतसर में गया, स्वर्ण मंदिर में गया। तो अनुवादक अगर इस चीज को कोष्ठक में लिख दे, और अधिकांश वही अनुवाद सफल हुए हैं जहाँ अनुवादक ने इस तरह की टिप्पणियाँ दी हैं, तो अनुवाद किए हुए साहित्य का पूरे संसार में, पूरे देश में एक भाषा से दूसरी भाषा के पाठकों तक पहुँचने में सेतु, ब्रिज, पुल के रूप में बहुत बड़ी भूमिका है और ज्यादा से ज्यादा अनुवाद और होने चाहिए। आप यदि अच्छे अपनी भाषा के जानकार हैं और आपको यदि कोई दूसरी भाषा और अच्छी आती है तो ये आपका दायित्व बनता है कि आप अपनी भाषा के साहित्य का अनुवाद उस दूसरी भाषा में करें जो आप जानते हैं।
जी सर। आ, सर आज जैसा आपने भी कहा Mishra sir, doctor sorry Rajendra Mishra sir से बात हुई थी अभी मेरी लगभग दस पंद्रह दिन पहले। तो जी सर बात हुई थी, मैंने सर से आग्रह भी किया था कि आइए सर समय निकाल के एक दो कक्षा हमारे लिए कीजिए।
अच्छा अच्छा।
तो उन्होंने फिर मना कर दिया, बोले देखो अभिषेक अभी मैं थोड़ा सा एक अनुवाद में व्यस्त हूँ, इस वजह से अभी कक्षा नहीं ले।
<laughs> अरे उनके पास बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट रहते हैं ना,
जी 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 सर बात हुई थी मेरी भी अभी अभी तो जब मेरी बात हुई थी तो सर दिल्ली थे उस समय वो।
वो दौड़ते भागते रहते हैं।
जी सर।
जी।
हाँ, सर आगे बढ़ते हैं सर और एक प्रश्न, कुछ प्रश्न में पहले लेते हैं। सागरिका जी ने एक प्रश्न पूछा है कि नई कहानी आंदोलन में मोहन राकेश, कमलेश्वर और राजेंद्र वर्मा को महानायक क्यों माना जाता है?
राजेंद्र यादव को, कमलेश्वर को और मोहन राकेश को।
मोहन राकेश।
देखिए ऐसा हुआ, मोहन राकेश का आपको पता है मोहन राकेश की पृष्ठभूमि क्या थी?
मोहन राकेश पाकिस्तान में जब अपने घर में थे, जब छह सात वर्ष के रहे होंगे, तो ये किराए के मकान में रहते थे और किराएदार के रूप में रहते थे और ये कई महीनों से किराया नहीं दे पाए थे। इनके पिता की मृत्यु हुई और इनके पिता की अर्थी, पार्थिव शरीर ज़मीन पर रखा हुआ था और इनका जो मकान मालिक था उसने अर्थी को उठा के दाह संस्कार ले जाना रोक दिया था जब तक कि मेरा किराया नहीं दोगे। अब सोचिए कि किसी पांच छह वर्ष के बच्चे के सामने यह दृश्य बचपन में आया हो तो उसकी मानसिकता, उसकी भावभूमि, उसका मनोविज्ञान कितना दुखी, कितना पीड़ा, कितना दर्द, कितनी संवेदनाओं का संवाहक नहीं बनेगा। तो ये मैंने उदाहरण आपको इसलिए दिया कि ये तीनों लोग अपने जीवन के बहुत ही तपे हुए तपे हुए लोग थे। तो ये तीनों महानायक इनको इसलिए कहा जाता है कि इनसे पहले जो लिखा जा रहा था वो बड़े मज़े मज़े में लिखा जा रहा था, आनंद के लिए लिखा जा रहा था, स्वांतः सुखाय लिखा जा रहा था। ये जैसे आप लोगों के भी माताजी पिताजी घर में कहते हैं किसी के आने पे नहीं, नहीं अच्छे अच्छी तरह से बात करना, ध्यान से रहना, अच्छी तरह से बोलना, यानी किसी को दिखाने के लिए आपको ये कहा जाता है कि आप चाहे वैसे बुरे रहो पर कोई आए तो जरा अच्छा देखो। तो मुझे ऐसा लगता है कि इनके महानायक होने का जो मैंने जो तत्व निकाला है वो ये है कि इन्होंने वो हिम्मत दिखाई कि जैसा समाज है, जैसा जीवन है, जैसी परिस्थिति है, जैसी दुनिया आज है, हम वैसा लिखेंगे। इन्होंने उन कुरीतियों को, उन परंपराओं को तोड़ा। जैसे कबीर कहते हैं ना, कबीर क्या कहते हैं? कबीर कहते हैं ना कि कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए और तापर मुल्ला बांग दे, क्या बहरा हुआ खुदा है। तो ये हिम्मत किसमें होती है? नायक में, नायक में।
पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़। तो ये पंडितों को छेड़ दिया किसने? नायक ने, जिसके अंदर हिम्मत थी। तो इस त्रयी ने, जिसको कि हम ट्रायो कहते हैं, इस त्रयी ने जो पारंपरिक, बल्कि मैं अगर और कठोर शब्दों का प्रयोग करूँ तो जो थोड़ा सा पाखंडवाद साहित्य में चल रहा था, उस पाखंडवाद पर करारी चोट करके जो जीवन का यथार्थ था, उस तरह की कहानियाँ, उस तरह के उपन्यास लिखने की जो हिम्मत दिखाई, इसीलिए इनको नई कहानी का नायक कहा जाता है।
जी सर, आ, यही कारण है कि मोहन राकेश के जो नाटक थे, अगर किन्हीं को पता हो कि भारतीय निर्देशकों में से इब्राहिम अलकाजी या ओम शिवपुरी हुए या अरविंद गौर, बड़े बड़े निर्देशकों ने उनके नाटक को निर्देशित किया है और बड़े पर्दे पे या उसका मंचन किया है, तो कुछ तो बात उनकी लेखनी में रही होगी, तभी इतने बड़े स्तर के निर्देशक उनके नाटकों को निर्देशित करने के लिए तैयार हुए, स्वयं से आगे आकर तैयार होते थे उनके नाटक को निर्देशन करने के लिए।
हम्म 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 यस यस। देखिए, नायक जो होता है ना, वो नायक आ, मतलब एक जो परंपरा रही होती है, जैसे आप बाबा नागार्जुन को देखिए, अब बाबा नागार्जुन के दौर में महारानी एलिजाबेथ का, महारानी विक्टोरिया का आना हुआ, तो उन्होंने जो है कितनी क्या क्या रचनाएँ लिख दी, कितना विद्रोह का स्वर था, आओ रानी हम ढोएँगे पालकी, किसमें हिम्मत थी, या जब इमरजेंसी लगी तो किसमें हिम्मत थी, या हमारे आज के दौर के एक बहुत अच्छे, बहुत विद्रोही कवि हैं कान लखनऊ में डॉक्टर वेदव्रत वाजपेयी, उन्होंने लिखा कि इस भारत की स्वतंत्रता का पूरा सूर्य खिला होता। सुनिएगा ध्यान से, इस भारत की स्वतंत्रता का पूरा सूर्य खिला होता, नेहरू को भी यदि काले पानी का दंड मिला होता। सोचिए क्या लिख दिया उन्होंने, कोई सोच सकता है क्या लिख रहा है कवि कि इस भारत की स्वतंत्रता का पूरा सूर्य खिला होता, नेहरू को भी यदि काले पानी का दंड मिला होता, देशभक्त कब निर्भर रहते सरकारों दरबारों पर, देशभक्त कब निर्भर रहते सरकारों दरबारों पर, सावरकर का नाम लिखा है द्वारों पर दीवारों पर।
तो ये नायकत्व जो है, ये हिम्मत जिस कथाकार में, लेखक में, रचनाकार में, कवि में होती है, वह अमर होता है, उसको नायक का पद मिलता है। जी।
जी निश्चित तौर पर सर। आगे बढ़ते हैं सर, मैं प्रश्न उठाता हूँ पहले, <laughs> चूंकि समय भी थोड़ा होता जा रहा है। तो प्रीति जी ने एक प्रश्न पूछा है कि आंचलिक उपन्यासों की विशेषताएं क्या होती है, किन किन विशेषताओं से एक उपन्यास आंचलिक उपन्यास बनता है?
देखिए, मैं इस सवाल को बहुत जल्दी से आपको, किसने पूछा है ये?
प्रीति शर्मा जी ने पूछा है।
हाँ देखिए, इसको विशेषताएं तो आप इसको साहित्यिक रूप से जान लीजिए, छोटी सी बात है। जैसे कि आंचलिक उपन्यासों में फणीश्वरनाथ रेणु ने मेला आंचल लिखा, तो आंचलिक उपन्यास की अगर आप साहित्यिक रूप से जानना चाहें तो ये जान लीजिए कि एक क्षेत्र विशेष की पृष्ठभूमि, जैसे आप मान लिया कलिंगा में रहते हैं या उत्कल में रहते हैं या आप बोलनगीर में रहते हैं या आप मध्य उड़ीसा में रहते हैं या आप बंग प्रदेश में रहते हैं, और बंग में भी कई प्रदेश हैं, कई छोटे छोटे क्षेत्र हैं। तो जब किसी क्षेत्र विशेष, किसी अंचल विशेष की परिस्थितियों को, वहां की शब्दावलियों को, वहां के लोकोक्तियों को, मुहावरों को, वहां के चरित्रों को, वहां के पात्रों को, वहां की वनस्पतियों को, इन चीजों को, वहां की परंपराओं को जब उपन्यास में मुख्य भूमिका में रखा जाता है तो वो आंचलिक उपन्यास बनता है। यद्यपि मैं आपको ये भी बताऊं कि मैं इस बात का पक्षधर नहीं हूं कि कोई आंचलिक उपन्यास होता है, नहीं। उपन्यास उपन्यास होता है, साहित्य साहित्य होता है। और जैसा कि कमल जी ने कहा था, अनुवाद से वह साहित्य लोक का हो जाता है, वो लोकार्पित हो जाता है। अब टॉलस्टॉय की कहानियां हैं, ग्रेम्स की कहानियां हैं, शेक्सपियर के नाटक हैं, आप जॉर्ज बर्नार्ड शॉ है, कोई भी है, इतने विदेशी साहित्यकार हैं, उनका हम हिंदी अनुवाद पढ़ते हैं। हमारे साहित्यकारों का अंग्रेजी अनुवाद होता है, फ्रेंच अनुवाद होता है, गीता का अठारह भाषाओं में अनुवाद हुआ है, उसने कहा था कहानी का अनुवाद हुआ है, प्रेमचंद के कितने उपन्यासों का अनुवाद हुआ है। तो साहित्य आंचलिक उपन्यास जैसा कोई शब्द मुझे ठीक नहीं लगता। जैसे कि फणीश्वरनाथ रेणु का मैला आंचल उपन्यास के लिए भी आ, नामवर सिंह जैसे आलोचक ने बहुत वर्ष बाद में ये कहा कि मुझसे गलती हो गई कि मैंने इसको आंचलिक उपन्यास मान लिया या कह दिया, जबकि इसकी आ, समग्रता को देखते हुए ये अपने आप में संपूर्ण उपन्यास है। जी
जी सर, एक अंतिम प्रश्न है, बहुत अच्छा कमल पटनायक जी प्रश्न बहुत अच्छा पूछते हैं, जो भी है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। कमल पटनायक जी अगर आप मुझे सुन रहे हो, बहुत बहुत धन्यवाद। उनका एक प्रश्न है सर, मैं आपके समक्ष रखता हूँ, आपको भी अच्छा लगेगा। वो पूछते हैं कि आधुनिक समय में पाठकों के मन में किसी कथा को पढ़ने की जो संक्षिप्तता या मनोदशा, अर्थात किसी कथा को कुछ ही समय में जो खत्म करने की या पढ़ ले जल्दी समझ उभर कर आ रही है, उस संदर्भ में उपन्यास साहित्य की भविष्य किस प्रकार से दिख रही है, किस प्रकार का होगा, आपको क्या लगता है?
जी कमल जी, बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, मैं तो इसमें आ, ये कह सकता हूँ कि भविष्य बहुत अच्छा है, उपन्यास बहुत लिखे जा रहे हैं और उपन्यास पढ़े जा रहे हैं। अब होता क्या है कि प्रवृत्ति हमने, हमारे बच्चों की, हमारे समाज की हमने खुद बिगाड़ दी है। अब जहाँ एक माँ को खाना बनाने में, भोजन बनाने में, जंगल से लकड़ी लाने से लेके, चूल्हा जलाने से लेके, बर्तन पतीली धोना, आग जलाना, भोजन पकाना, धीरे धीरे चलाना, हिलाना डुलाना, यानी जो भोजन चार घंटे में तैयार होता था, अब आपका आज का विज्ञापन कहता है मम्मी भूख लगी, मैगी दो मिनट। तो जब आपने, यानी कि मैंने, आपने, आज के समाज ने, आज के बाजार ने, आज की उत्पादन की दुनिया ने, प्रौद्योगिकी ने जब सब कुछ समेट दिया है, तो फिर भी उपन्यास का भविष्य बहुत उज्जवल है। आज तो सब कुछ समेट दिया है, जबकि होता क्या था कि धीरे धीरे रे मना, धीरज से सब होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आवे फल होए। तो पहले फल के लिए ऋतु की प्रतीक्षा की जाती थी, माली सौ घड़ा सींचता था। लेकिन ये जो बड़ा गति का जो युग है, इस गति ने हमारी दुर्गति कर दी है। संदेश की गति, आवागमन की गति, विचार की गति, अध्ययन की गति, इसने हमारी दुर्गति कर दी है। लेकिन फिर भी आप निश्चिंत रहिए, उपन्यास सहित साहित्य की समस्त विधाओं में पढ़ा जा रहा है। बहुत बड़े बड़े उपन्यास लिखे जा रहे हैं, लेकिन फिर भी पढ़े जा रहे हैं। सरे शाम कितने चाँद थे आसमां, एक उपन्यास है 800-900 पेज का, आप पढ़ के देखिए, छोड़ नहीं पाएँगे आप। या महासमर नौ खंडों में है कृष्ण नरेंद्र कोहली जी की, आप छोड़ नहीं पाएँगे एक उपन्यास अगर आपने पढ़ना शुरू कर दिया। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है कि आ, आज का समाज कितना जल्दबाजी का समाज हो गया है, लेकिन ये निश्चित है कि ठहराव आएगा, ये दुनिया फिर साहित्य की ओर मुड़ेगी, फिर पीछे की ओर आएगी। एक कोरोना नाम की महामारी ने कितनी परंपराएं, कितनी मान मान्यताएं ध्वस्त कर दी और आदमी फिर सामान्य जीवन जीने की ओर लौट के आया। इसी तरह से हम लोग साहित्य के माध्यम से जीवन आनंद की ओर लौटेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। उपन्यास का भविष्य बहुत उज्जवल है और मैं चाहता हूं कि आप अनुभवी हैं, साहित्य प्रेमी हैं, आप भी एक उपन्यास लिखिए और एक पाठक पक्का।
सर दूसरा पाठक मैं।
<laughs>
जी सर, सर इसी के साथ सर विद्यार्थी को जो कुछ प्रश्न थे मैंने आपके समक्ष सर रखे और सर चूंकि समय भी हो रहा है, मैं माफी चाहूंगा विद्यार्थियों से कि मैंने विद्यार्थियों का ज्यादा समय लिया।
जी।
विद्यार्थियों को धन्यवाद जो लगातार बने हुए हैं, निरंतर रूप से सुन रहे हैं। तो सर आपके आज्ञा हो तो सर आज की कक्षा सर यही समाप्त करते हैं।
बस ठीक है, विद्यार्थियों से पूछिए कैसा लगा आज का हमारा कार्यक्रम। थोड़ा विषय बहुत बड़ा था तो ज्यादा कुछ तो आ, नहीं समेट पाए, लेकिन फिर भी प्रयास किया है कि विषय के साथ पूरा न्याय हो।
विद्यार्थियों को मुझसे ज्यादा आपको सुनने में आनंद आता है, वो लगातार लिख भी रहे हैं। एक विद्यार्थी ने ये लिखा भी है कि धन्यवाद सर, आज की कक्षा का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होगी।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे भी आप लोगों के साथ बात करके, कुछ कह के सुन के अच्छा लगता है। मैं अभिषेक जी का और पूरी उड़ीसा विश्वविद्यालय, ओपन विश्वविद्यालय की टीम का, अमित जी का, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे समय दिया। धन्यवाद, शुभकामनाएं।
बहुत आपको भी शुभकामनाएं सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आप चाहें तो अपनी ओर से इस कॉल को एंड कर सकते हैं।
जी।
प्रिय विद्यार्थियों बहुत हाँ मित्र सर
अभिषेक सर हाँ सर थोड़ा आप रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देंगे सर, because यहाँ पे थोड़ा नेटवर्क इशू है तो मैं रिकॉर्डिंग को स्टॉप नहीं कर।
ओके ओके मैं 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 कर दूंगा सर, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए।
Yes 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 sir.
प्रिय विद्यार्थियों बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का इस संयम के साथ सुनने के लिए, क्योंकि समय साढ़े बारह तक की होती है, अब लगातार आधे घंटे से ऊपर हो चुका है चालीस मिनट, फिर भी आप बने हुए हैं, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। और कल इसी समय मिलिए, कल से कल वापस से एक कक्षा है और आप लोगों को बता दूं कि कल की कक्षा मैं लेने वाला हूँ राग दरबारी उपन्यास के ऊपर, तो आप में से जिनकी भी इच्छा हो आइए सुनिए उस कक्षा को, उस कक्षा से संबंधित जो भी आ, साई कृष्ण मलिक धन्यवाद, thank you sir, thank you आपको भी कि आप लोगों ने सुना। हमारी टेक्निकल टीम अमित जी का बहुत बहुत धन्यवाद, तो लगातार पिछले दो घंटे हो गए हैं वो लगातार ग्यारह बजे से हमारे साथ आ, बने। लक्ष्मी प्रिया मिश्रा सर मुझे कुछ पूछना है, क्या मैं अनुमति जी पूछिए। लक्ष्मी प्रिया मिश्रा जी आपको कुछ अगर पूछना हो तो।
हेलो।
जी पूछिए।
हेलो सर नमस्ते सर। एक्चुअली मुझे लिंक की प्रॉब्लम हो रही है क, मतलब पिछले हफ्ते से आ, मतलब जो सेकंड सेमेस्टर की क्लास रहती है तो मुझे लिंक आती है मैसेज में बट बीच में नहीं आ रहा था तो मैं वेबसाइट में जाके लिंक में इन कर रही थी बट मैं कल कल जो क्लास था ना तो उसमें वेबसाइट में जाके लिंक लिंक में इन करने से इन, इन ही नहीं हो रहा है और मैसेज भी मुझे नहीं आती है।
अब मुझे ये ज्ञात नहीं क्या आप हमारे जो भी OSU के एक व्हाट्सएप ग्रुप बनी हुई है BHD, DFHT, MHD, आप उसमें हैं?
नहीं सर मैं नहीं हूँ।
हाँ, तो मैं आपको यहाँ पे मैसेज में मैं अपना नंबर यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप उस पर मुझे टेक्स्ट कीजिएगा, मैं लिंक भेज दूंगा, आप उससे जुड़ जाइए, क्योंकि लगातार मैं उस पर मैसेज करते रहता हूँ, जितने विद्यार्थी आते हैं उनको वहाँ पे लिंक वगैरह मिल जाता है मैसेज, और नियमित रूप से मैं कक्षा के एक दिन पहले ही भेज देता हूँ।
ओके सर ठीक है। Thank you sir.
जी मैं जी मैंने नीचे लिख दिया है, आप चाहें तो ये नंबर सेव करके मुझे एक टेक्स्ट कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक भेज दूंगा, आप जुड़ जाइएगा।
Okay sir thank you.
जी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों, आप लोगों ने अपना समय दिया और संयम के साथ सुना। कल फिर आप उससे आइए, कल मैं ही कक्षा लेने वाला हूँ राग दरबारी के ऊपर, जो मेरा बहुत ही पसंदीदा उपन्यास है। और इसी के साथ आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद आज की कक्षा चुनने के लिए। आज की कक्षा यही समाप्त होती है। ये दौर है कोरोना का, घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और खूब पढ़े। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप सबको अपना समय देने के लिए।